Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम अपना एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है लेजर। यह हमारा एक छोटा सा चैप्टर है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। मैं जो है आपको फाइनल अकाउंट पढ़ाने जा रहा था, लेकिन फाइनल अकाउंट पढ़ाने से पहले हमारे पास दो छोटे-छोटे चैप्टर आ जाते हैं जिन चैप्टर्स को हमें कवर करना जरूरी है, जिसमें से एक है हमारा लेजर और दूसरा है हमारा ट्रायल बैलेंस। तो काफ़ी स्टूडेंट्स को तो लेजर और ट्रायल बैलेंस बनाना पहले से आता होगा, लेकिन मुझे सभी स्टूडेंट्स को साथ में लेके चलना है। जिनको लेजर और ट्रायल बैलेंस नहीं आता होगा उनको फाइनल अकाउंट वाले चैप्टर के अंदर थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है। तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ कि पहले आपको लेजर और ट्रायल बैलेंस करवा देता हूँ। छोटे-छोटे चैप्टर है, फटाफट कंप्लीट हो जाएंगे। एक बार हम इसे कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद हम अपने फाइनल अकाउंट वाले चैप्टर पे चलेंगे। अब देखो, फाइनल अकाउंट से पहले लेजर और ट्रायल बैलेंस करना जरूरी क्यों है? तो देखो, ये बात हमें पता है कि हमारे पास एक अकाउंटिंग प्रोसेस होता है। हमने जो है चैप्टर नंबर वन के अंदर अकाउंटिंग प्रोसेस के बारे में काफी डिटेल में बात करी हुई है।
तो अकाउंटिंग प्रोसेस के अंदर ये कुछ स्टेप्स होते हैं।
हमारे बिजनेस के अंदर ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स होते हैं।
बिजनेस के अंदर डेली बेसिस पर जो एक्टिविटीज होती हैं उनको हम ट्रांजैक्शंस एंड इवेंट्स का नाम देते हैं। जैसे कि डेली बेसिस पर बिजनेस के अंदर परचेज होती है, सेल्स होती है, एक्सपेंसेस होते हैं, इनकम्स होती हैं। तो ये सब हमारे बिजनेस के ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स कहलाते हैं।
अब एग्जैक्टली ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स का मतलब क्या होता है, तो वो हम अपने चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू के अंदर पढ़ के आ चुके हैं। तो वहां पर हमने बहुत डिटेल में डिस्कशन किया था, तो उसको मैं यहाँ पर दोबारा रिपीट नहीं कर रहा। मैं आपको पहले ही बता दूं, ये चैप्टर पढ़ने से पहले आपको चैप्टर नंबर वन पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको अकाउंटिंग का इंट्रोडक्शन पता होना चाहिए, तभी जाके आप इस चैप्टर को समझ पाओगे। तो चैप्टर नंबर वन का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जाके पढ़ लेना। तो हमारे बिजनेस के अंदर बहुत सारे ट्रांजेक्शन्स और इवेंट्स होते हैं जिसकी हम रिकॉर्डिंग करते हैं, और रिकॉर्डिंग करने का हमारे पास कोई ना कोई बेसिस तो होना चाहिए, कोई ना कोई एविडेंस तो होना चाहिए जिसके बेस पे हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो हमारे पास एविडेंसेस होते हैं जिसको हम बिल्स का नाम देते हैं, रिसिप्ट का नाम देते हैं, इनवॉइस का नाम देते हैं। तो ये हमारे एविडेंस हैं। अब इसको थोड़ा सा और डिटेल में देखते हैं कि आखिर ये क्या बोला जा रहा है। तो पहला स्टेप आता है हमारा identify the transaction and events. तो सबसे पहले ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स को आइडेंटिफाई करा जाता है कि आखिर कौन सी ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स हमारी मॉनेटरी टर्म्स में हैं, और ये आइडेंटिफिकेशन का काम डेली बेसिस पर होता है, यानी रोज जो है बिजनेस के अंदर ट्रांजैक्शंस एंड इवेंट्स होंगे और रोज हम चेक करेंगे कि इसमें से मॉनेटरी टर्म्स वाले ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स कौन सी हैं। अगर मैं सिंपल सी बात बोलूं तो आप जो है डेली बेस पर अपनी परचेज, सेल, रिवेन्यू, एक्सपेंस की रिकॉर्डिंग करते हो, तो वही बात बोली जा रही है। ये सारी बातें भी हम चैप्टर नंबर वन के अंदर पढ़ के आ चुके हैं, इसीलिए यहाँ पर मैं बहुत डिटेल में डिस्कशन नहीं कर रहा। तो सेकंड स्टेप होता है हमारा मेजरिंग का। सबसे पहले हमने अपनी ट्रांजेक्शन्स और इवेंट्स को आइडेंटिफाई कर लिया, उसके बाद सेकंड स्टेप आता है हमारा मेजरिंग का कि आखिर इन ट्रांजेक्शन्स और इवेंट्स को हम कौन सी करेंसी में रिकॉर्ड करेंगे, कौन सी मॉनेटरी टर्म्स में रिकॉर्ड करेंगे। तो मैंने आपको बताया था जिस कंट्री में बिजनेस चल रहा है उस कंट्री की करेंसी को मेजरिंग यूनिट माना जाएगा।
तो यहाँ पर हम अपनी आइडेंटिफाइड ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स को करेंसी ऑफ अ कंट्री में रिकॉर्ड करेंगे। जैसे कि आपका बिजनेस इंडिया में चल रहा है तो आप अपनी परचेज सेल को, अपनी ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स को रुपीस में रिकॉर्ड करोगे, क्योंकि ये आपकी कंट्री की करेंसी है। उसी तरीके से अगर आपका बिजनेस यूएस के अंदर है तो वहां पर आप अपनी परचेज और सेल को डॉलर में दिखाओगे। तो जिस कंट्री में आपका बिजनेस चल रहा है उस कंट्री की करेंसी को हम अपना मेजरिंग यूनिट मानते हैं। तो ये हमारा सेकंड स्टेप हो गया। उसके बाद तीसरा स्टेप आता है हमारा रिकॉर्डिंग का। अब हम अपनी आइडेंटिफाइड ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स को रिकॉर्ड करेंगे। रिकॉर्डिंग होती है हमारी जनरल के अंदर, ये बात हम देख चुके हैं। जनरल के अंदर हम जनरल एंट्रीज पास करते हैं। जनरल एंट्रीज के ऊपर मैंने पूरी सीरीज करवा दी है, आप जाके देख सकते हो। फाइनेंशियल अकाउंटिंग के अंदर जितनी जनरल एंट्रीज होती हैं वो सारी की सारी मैंने आपको जनरल एंट्री की सीरीज में करवा दी है। तो जनरल एंट्री की वीडियोस का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके देख लेना। तो यहाँ पर हमारा तीसरा स्टेप है रिकॉर्डिंग। हम जो है जनरल बुक के अंदर जनरल एंट्रीज को रिकॉर्ड करते हैं और रिकॉर्डिंग किस ऑर्डर में होगी? जनरल बुक के अंदर रिकॉर्डिंग होती है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब होता है डेट वाइज रिकॉर्डिंग। तो जो ट्रांजैक्शन जब होगी वो ट्रांजैक्शन तभी रिकॉर्ड करी जाएगी। अगर मान लो 10 तारीख को सेल हो रही है, 11 तारीख को परचेज हो रही है, तो पहले 10 तारीख को सेल की एंट्री रिकॉर्ड होगी, उसके बाद 11 तारीख को परचेज की एंट्री रिकॉर्ड होगी। अगर 10 तारीख को ही सेल भी हो रही है, परचेज भी हो रही है, एक्सपेंस भी करा जा रहा है, तो पहले जो ट्रांजैक्शन और इवेंट हो रहा है उसकी रिकॉर्डिंग हम पहले करेंगे। पहले परचेज हो रही है तो पहले परचेज की एंट्री रिकॉर्ड होगी, उसके बाद सेल हो रही है तो फिर सेल की एंट्री रिकॉर्ड होगी। तो सिंपल सी बात है, जिस ऑर्डर में काम होगा उसी ऑर्डर में उसकी रिकॉर्डिंग होगी। इसको बोलते हैं हम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। तो जनरल एंट्रीज जो है वो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में रिकॉर्ड करी जाती है। उसके बाद आता है हमारा फोर्थ स्टेप, जो कि हमारा क्लासीफाइंग। अब इसी क्लासीफाइंग को हमें यहाँ पर पढ़ना है, जिसके अंदर हम लेजर बनाना सीखेंगे। क्लासीफाइंग का मतलब क्या होता है, लेजर का मतलब क्या होता है, वो सब हमें इस चैप्टर के अंदर जानना है। तो ये हमारा फोर्थ स्टेप है जिसके ऊपर हमारे चैप्टर है। उसके बाद आएगा हमारा अकाउंटिंग प्रोसेस का लास्ट स्टेप, जो कि हमारा समराइजिंग। तो समराइजिंग के अंदर दो चीजें आती हैं, एक होता है हमारा ट्रायल बैलेंस और दूसरा होता है हमारा फाइनल अकाउंट, जिसको आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट का भी नाम देते हो। फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर हमारी दो चीजें आ जाती हैं, एक होती है हमारी trading profit and loss account और दूसरा होता है हमारा बैलेंस शीट। तो ये दोनों के दोनों हमारे फाइनल अकाउंट के अंदर आ जाता है। तो समराइजिंग के अंदर हमारे पास दो चीजें होंगी, एक होगा हमारा ट्रायल बैलेंस और दूसरा होगा हमारा फाइनल अकाउंट। तो अभी तक जो है हम रिकॉर्डिंग कर चुके हैं, मैंने आपको जनरल एंट्रीज की पूरी सीरीज करवा दी है, तो जनरल एंट्री हमारा हो चुका है। उसके बाद आज हम अपना लेजर वाला चैप्टर भी कंप्लीट कर लेंगे, तो ये हमारा लेजर भी फिनिश हो जाएगा। फिर हम करेंगे अपना ट्रायल बैलेंस, ये भी छोटा सा चैप्टर है, फटाफट कंप्लीट हो जाएगा। तो पहले ये ट्रायल बैलेंस कंप्लीट करेंगे, उसके बाद आएंगे हम अपने फाइनल अकाउंट के ऊपर। तो फाइनल अकाउंट हमारा सबसे आखिरी स्टेप होता है। अकाउंटिंग करने का पर्पस यही है कि हमें जो है अपने बिजनेस का एंड रिजल्ट देखना है कि आखिर साल के एंड में हमारा बिजनेस कैसे काम कर रहा है, हमारा बिजनेस प्रॉफिट में है कि लॉस में है, हमारी बैलेंस शीट के अंदर हमारी असेट कितनी है, हमारी लाइबिलिटी कितनी है। तो बिजनेस करने का अल्टीमेट पर्पस यही होता है कि हमें अपने फाइनल अकाउंट को चेक करना होता है। तो समझ में आ गई बात, ये आपको अकाउंटिंग प्रोसेस क्लियर हो गया। जिसको नहीं समझ में आया दोबारा बोल रहा हूँ, चैप्टर नंबर 1 देखोगे तभी जाके ये सारी बातें समझ में आएंगी। तो क्लियर है, आगे बढ़े। तो आप शुरू करते हैं अपना लेजर। क्या आखिर लेजर का मतलब क्या होता है? तो लेजर एक बुक है, जिस तरीके से जनरल एक बुक थी उसी तरीके से लेजर भी एक बुक है। अब ये बुक जो है फिजिकली भी बनाई जा सकती है और डिजिटल फॉर्म में भी बनाई जा सकती है।
बाकी अगर आज के टाइम की बात करूं तो आज के टाइम पे तो डिजिटल फॉर्म में ही बनाई जाएगी। तो लेजर जो है वो एक बुक है जिसके अंदर हम बहुत सारे अकाउंट ओपन करते हैं। यहाँ पर जो है हम बहुत सारे अकाउंट बनाएंगे, purchase account, sales account, expense account, debtor account, creditor account, cash account, bank account. तो कई सारे अकाउंट यहाँ पर ओपन करे जाएंगे। और ये अकाउंट्स किसके बेसिस पर बनाए जाते हैं? ये अकाउंट्स बनाए जाते हैं जनरल बुक के बेसिस पर। जनरल बुक के अंदर हम जनरल एंट्रीज को रिकॉर्ड करते हैं। जनरल एंट्रीज जो हैं वो एविडेंस के बेसिस पर रिकॉर्ड होती हैं, बिल्स के, रिसिप्ट के, इनवॉइस के बेसिस पर रिकॉर्डिंग होती है। तो जनरल एंट्री एविडेंस से बनती है और जो हमारे लेजर होते हैं वो हमारे जनरल एंट्रीज से बनते हैं। लेजर हमारा सेकंड स्टेप है जो कि जनरल बुक से बनाया जाता है। अभी मैं आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी दिखाऊंगा जहां पर हम जनरल बुक भी बनाएंगे और फिर उसके बेसिस पर लेजर भी बनाएंगे। तो अभी हम सारी बातों को प्रैक्टिकल क्वेश्चन से समझेंगे, तब जाके बात अच्छे से क्लियर होगी। तो लेजर के अंदर जो है हम अकाउंट्स बनाते हैं और ये अकाउंट्स जो है हमारे जनरल बुक के बेस पर बनाए जाते हैं। It is known as principal books of accounts. Ledger book को हम प्रिंसिपल बुक्स ऑफ अकाउंट्स के नाम से भी जानते हैं। हमने चैप्टर नंबर वन के अंदर देखा था जनरल बुक को हम ओरिजिनल बुक्स ऑफ अकाउंट्स बोलते थे, क्योंकि अकाउंटिंग के अंदर सबसे पहले जनरल के अंदर रिकॉर्डिंग होती है तो उसको हम ओरिजिनल बुक्स ऑफ अकाउंट्स बोलते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पर हम अपनी लेजर बुक को बोलते हैं प्रिंसिपल बुक्स ऑफ अकाउंट्स, जिसके अंदर अकाउंट वाइज बैलेंस डिटरमाइन किया जाता है। अकाउंट वाइज बैलेंस का क्या मतलब है वो अभी हम एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन से समझेंगे, तब जाके आपको बात क्लियर होगी। तो यहाँ पर जो है हर एक अकाउंट का अकाउंट वाइज बैलेंस निकाला जाता है। ईच अकाउंट का मतलब है परचेज अकाउंट बनाया जाएगा अलग से, सेल अकाउंट बनाया जाएगा, एक्सपेंस अकाउंट बनाया जाएगा, डेटर अकाउंट बनाया जाएगा। तो सभी अकाउंट्स का अलग से सेपरेटली जो है अकाउंट वाइज बैलेंस निकाला जाता है। अब ये कैसे निकाला जाता है, ये क्या होता है, उसके बारे में अभी थोड़ी देर में बात करते हैं। तो transactions are first entered in the journal, उसके बाद जर्नल एंट्रीज को ट्रांसफर करा जाता है लेजर के अंदर। और ये जो जनरल से लेजर में ट्रांसफर करने का प्रोसेस होता है, इस प्रोसेस को हम पोस्टिंग का नाम देते हैं। जब जनरल के अंदर एंट्रीज होती हैं तो उस प्रोसेस को हम रिकॉर्डिंग का नाम देते हैं कि हम जनरल के अंदर जनरल एंट्रीज को रिकॉर्ड कर रहे हैं। उसके बाद जब जनरल एंट्रीज को ट्रांसफर करा जाता है टू द लेजर, तो उस प्रोसेस को हम पोस्टिंग का नाम देते हैं। तो समझ में आ रही है बात? A ledger account has two sides. Ledger account के हमारे पास दो साइड्स होते हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगा Ledger Account कैसा होता है। तो Ledger Account के हमारे पास दो साइड होते हैं, एक होता है हमारा डेबिट और दूसरा होता है हमारा क्रेडिट। तो ये तो अकाउंट्स के अंदर सब जगह ही होता है। लेफ्ट साइड को हम डेबिट बोलते हैं, ये भी हमें पता है, और राइट साइड को हम क्रेडिट बोलते हैं, ये भी हमें पता है। Each of the debit and credit side has four column. Debit और क्रेडिट दोनों के अंदर चार चार कॉलम होते हैं। अभी देखेंगे कि Ledger Account कैसे बनाया जाता है और कौन कौन से चार कॉलम होते हैं। तो चार ये हमारे पास कॉलम होते हैं। पहला होता है हमारा डेट का, दूसरा होता है हमारा पर्टिकुलर्स का, तीसरा होता है हमारा जनरल फोलियो का। जनरल फोलियो क्या होता है? That is page where the entries are taken for posting. अभी इसका मतलब थोड़ी देर बाद समझेंगे, आप बस नाम देख लो। उसके बाद फोर्थ होता है हमारा अमाउंट। तो ये चार हमारे पास कॉलम होते हैं, डेट, पर्टिकुलर्स, जनरल फोलियो और अमाउंट। तो ये हमारा Ledger Account का फॉर्मेट है।
ये हमारा डेबिट साइड है, लेफ्ट साइड हमारा डेबिट साइड होता है और राइट साइड हमारा क्रेडिट साइड होता है। डेबिट साइड की अगर मैं बात करूं तो डेबिट साइड के अंदर ये हमारे चार कॉलम आ गए। उसी तरीके से क्रेडिट साइड के अंदर ये हमारे चार कॉलम आ गए। पहला कॉलम है हमारा डेट का, दूसरा है पर्टिकुलर का, तीसरा है जेएफ का जिसको हम जर्नल फोलियो बोलते हैं, और फोर्थ है हमारा अमाउंट का। उसी तरीके से क्रेडिट साइड में भी चार कॉलम है, डेट, पर्टिकुलर्स, जेएफ और अमाउंट, और ऊपर लिख दिया जाता है अकाउंट का नेम कि आखिर कौन सा अकाउंट बनाया जा रहा है। तो इन सब बातों को हम एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझेंगे तब जाके बात क्लियर होगी। तो ये हमारा एग्जाम्पल है। इस एग्जाम्पल के अंदर हमें पांच ट्रांजेक्शन्स दे रखी हैं, एक एक करके देखते हैं। तो पहली ट्रांजेक्शन है हमारी Mohan invested rupees twenty thousand cash and rupees two lakhs by cheque to start a business. तो यहाँ पर मोहन ने जो है एक बिजनेस स्टार्ट करा है जिसके अंदर उसने बीस हजार रुपए कैश इन्वेस्ट करा है और दो लाख रुपए चेक से इन्वेस्ट करा है। तो यहाँ पर कैपिटल की बात करी जा रही है, बिजनेस के अंदर बीस हजार की कैपिटल कैश में इन्वेस्ट करी गई है और दो लाख की कैपिटल चेक से इन्वेस्ट करी गई है। अब देखो, अगर आपको लेजर वाला चैप्टर समझना है तो आपको जर्नल एंट्रीज आनी चाहिए। यहाँ पर मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको जर्नल एंट्रीज अच्छे से आती है, तो जिसको जर्नल एंट्रीज नहीं आती वो जाके जर्नल एंट्रीज की वीडियोस को देख सकता है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो हमारी कैपिटल इन्वेस्टेड की एंट्री बन रही है। तो जर्नल एंट्रीज कैसे पास करी जाती हैं, जर्नल एंट्रीज का फॉर्मेट मैंने आपको बता रखा है। जर्नल बुक के अंदर जर्नल एंट्रीज बनाई जाती है। यहाँ पर जो है पांच कॉलम होते हैं। पहला होता है हमारा डेट का, दूसरा होता है हमारा पर्टिकुलर्स का, तीसरा होता है एलएफ का, इसको बोलते हैं लेजर फोलियो। इसका मतलब क्या होता है वो भी अभी थोड़ी देर में बताऊंगा। उसके बाद आता है हमारा डेबिट और फिर आता है हमारा क्रेडिट। तो यहाँ पर पहली ट्रांजैक्शन के अंदर बीस हजार रुपए की कैश में कैपिटल आई है और दो लाख रुपए की चेक में कैपिटल आई है। तो सबसे पहले कैश की एंट्री पास करेंगे, cash account debit to capital account. ये हमारी पहली एंट्री हो गई। एंट्री पास करनी आती है आपको, बीस हजार रुपए डेबिट में आ जाएगा, बीस हजार रुपए क्रेडिट में आ जाएगा। कैश अकाउंट डेबिट क्यों करा, क्योंकि बिजनेस के अंदर कैश आ गया, कैश इंक्रीज हो गया, कैश असेट होता है, असेट बढ़ेगा तो डेबिट होगा। उसी तरीके से कैपिटल हमारी लाइबिलिटी होती है, बिजनेस जो है कैपिटल को अपनी लाइबिलिटी मानता है, तो लाइबिलिटी बढ़ती है तो क्रेडिट होती है, तो इसीलिए टू कैपिटल अकाउंट हमने क्रेडिट करा। तो इसके लॉजिक तो आपको पता है। तो यहाँ पर अगर मैं दोबारा डिस्कस ना करूँ तो चल जाएगा। तो ये हमारी कैश टू कैपिटल अकाउंट की एंट्री पास हो गई। उसके बाद दूसरी एंट्री हमारी बैंक की, बिजनेस के अंदर दो लाख रुपए की कैपिटल आई चेक से, तो एंट्री बनेगी bank account debit to capital account. Cash की जगह पर बैंक आ जाएगा, दो लाख से बैंक डेबिट हो गया और दो लाख से कैपिटल क्रेडिट हो गया। तो समझ में आ गई बात। अब आप चाहो तो ये दो अलग अलग एंट्रीज को एक साथ कंबाइंड करके भी रिकॉर्ड कर सकते हो। ये भी मैंने आपको जनरल एंट्री के अंदर सिखाया था कि यहाँ पर जो है कैश हमारा डेबिट हो रहा है और बैंक भी हमारा डेबिट हो रहा है, तो डेबिट डेबिट वाली एंट्री को आप एक साथ लिख सकते हो, cash account debit, bank account debit, दोनों को एक साथ लिख लिया। उसके बाद क्रेडिट हो रहा है हमारा कैपिटल अकाउंट, तो कैपिटल अकाउंट को आप यहाँ पर एक बार लिख लोगे तो कैपिटल अकाउंट को यहाँ पर आप क्रेडिट कर लोगे। कैश के अंदर हमारे पास बीस हजार रुपये आ रहा है, बीस हजार से हमारा कैश इंक्रीज हुआ है और बैंक के अंदर आ रहा है हमारा दो लाख रुपए, दो लाख से हमारा बैंक इंक्रीज हुआ है। उसके बाद कैपिटल की बात करूँ तो कैपिटल के अंदर आप इन दोनों को ऐड कर लोगे, दो लाख बीस हजार से हमारी कैपिटल इंक्रीज हुई है। तो आप चाहो तो यहाँ पर ये कंबाइंड एंट्री ही पास कर सकते हो या फिर चाहो तो इनको अलग अलग करके ही पास कर सकते हो। तो ये हमारी पहली ट्रांजैक्शन की जनरल एंट्री रिकॉर्ड हो गई। उसके बाद चलते हैं अब सेकंड ट्रांजैक्शन के ऊपर।
दूसरी ट्रांजेक्शन देखो, purchase goods from Sumit rupees one lakh. तो यहाँ पर गुड्स परचेज करे गए सुमित से, कितने गुड्स परचेज करें, एक लाख के। अब देखो यहाँ पर कैश या क्रेडिट कोई जानकारी नहीं है कि ये गुड्स कैश में परचेज करें या क्रेडिट में परचेज करें। तो मैंने आपको जनरल एंट्रीज कराते समय बताया था कि अगर कैश और क्रेडिट की कोई भी जानकारी नहीं दे रखी तो हमें ये देखना होता है कि क्या हमें सप्लायर का नाम दे रखा है। तो बिल्कुल यहाँ पर हमें सप्लायर का नाम दे रखा है जो कि है सुमित। सुमित से बिजनेस ने एक लाख के गुड्स परचेज करें, तो इसका मतलब साफ है कि ये ट्रांजेक्शन हमारी क्रेडिट ट्रांजेक्शन है। तो यहाँ पर हम क्रेडिट परचेज की एंट्री रिकॉर्ड करेंगे। तो ये हमारी क्रेडिट परचेज की एंट्री रिकॉर्ड होगी, purchases account debit to Sumit account. जब भी हम गुड्स को परचेज करते हैं तो हम परचेजेस को डेबिट करते हैं, तो एक लाख से हमारा परचेजेस इंक्रीज हो गया, यानी बिजनेस के अंदर एक लाख के गुड्स आ गए। अब यहाँ पर इन गुड्स के बदले अभी कैश नहीं दिया गया, गुड्स जो हैं उधार में खरीदे गए हैं, तो कैश तो क्रेडिट होगा नहीं, कैश तो गया नहीं बिजनेस से, तो यहाँ पर कैश के बदले बिजनेस की लाइबिलिटी क्रिएट हो गई, बिजनेस के सर पे एक लाख रुपए की लाइबिलिटी आ गई। क्रेडिट परचेज से बिजनेस की लाइबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी, तो जब भी लाइबिलिटी इंक्रीज होती है तो उसको हम क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ पर एक लाख रुपए से हम सुमित अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे, ये सुमित हमारे बिजनेस की लाइबिलिटी है। तो समझ में आ रही है बात, एंट्रीज तो आपको आती है। तो ये हमारी एंट्री हो गई purchase account debit to Sumit account. अब नेक्स्ट ट्रांजेक्शन हमारी paid staff salary by cheque rupees ten thousand. तो यहाँ पर जो है स्टाफ की सैलरी पे करी गई है, चेक से पेमेंट हुई है दस हजार की। अब देखो स्टाफ की सैलरी हमारा एक्सपेंस होता है, तो यहाँ पर एक्सपेंस की एंट्री पास करी जाएगी। तो सैलरी हमारा एक्सपेंस है, एक्सपेंस बढ़ता है तो उसको हम डेबिट करते हैं। अब सैलरी हमने चेक से पे करी है, यानी हमारा बैंक अकाउंट डिक्रीज होगा, बैंक हमारा असेट है, असेट डिक्रीज होगा तो क्रेडिट होगा। तो समझ में आ गया, salary account debit to bank account, ये हमारी सैलरी पेड की एंट्री रिकॉर्ड हो गई। उसके बाद फोर्थ है हमारा paid rent rupees twenty thousand in cash. तो ये भी हमारी एक्सपेंस की एंट्री है, बीस हजार का रेंट हमने पे करा है और रेंट पे करा गया कैश में। तो यहाँ पर इसकी भी सेम एंट्री है, रेंट हमारा एक्सपेंस है जो कि इंक्रीज हो रहा है, तो रेंट को हम डेबिट कर देंगे। उसके बाद इस बार जो है पेमेंट कैश में करी गई है, तो इस बार बैंक की जगह पर कैश क्रेडिट होगा, तो बीस हजार से हमारा कैश कम हो गया तो इसको हमने क्रेडिट कर दिया, rent account debit to cash account. तो समझ में आ गया। अब लास्ट ट्रांजेक्शन है हमारी bought furniture rupees thirty thousand in cash. तो यहाँ पर एक तीस हजार का फर्नीचर कैश में परचेज करा गया है। फर्नीचर हमारा असेट होता है, ये बात हमें पता है। तो यहाँ पर असेट परचेज हुआ है तो असेट परचेज की एंट्री पास करेंगे। तो फर्नीचर हमने परचेज करा है जो कि हमारा असेट है, असेट बढ़ेगा तो डेबिट होगा, तो तीस हजार से फर्नीचर को डेबिट कर दिया। अब फर्नीचर परचेज करा है तो कैश में पेमेंट भी करी है, तो तीस हजार से हमारा कैश भी कम होगा, तो यहाँ पर तीस हजार से हमारा कैश कम हो गया। Furniture account debit to cash account. तो ये हमारी पांच ट्रांजेक्शन की जनरल एंट्री रिकॉर्ड कर दी हमने। अब जनरल एंट्रीज तो आपको आती थी, ये तो मैंने आपको पहले सिखा रखी है। मेन हमें इस चैप्टर के अंदर Ledger Account देखने हैं कि आखिर जनरल एंट्री से Ledger Account कैसे बनाए जाते हैं। तो आप चलते हैं अपने लेजर के ऊपर। तो ये होते हैं हमारे Ledger Account. अभी ये Ledger Account बनेंगे कैसे, आपको ध्यान से समझना है। आप सिर्फ एक अकाउंट को ध्यान से समझ लो, आपको सिर्फ एक अकाउंट बनाना आ गया ना, उसके बाद आपको सारे अकाउंट अपने आप समझ में आ जाएंगे। तो एक बात तो हमें पता है कि जो Ledger Account होता है वो जनरल एंट्रीज से बनाया जाता है। तो चलते हैं अपनी जनरल एंट्रीज के ऊपर और देखते हैं आखिर उससे हम Ledger Account कैसे बनाएंगे। तो यहाँ पर ध्यान से देखो, हमारी पहली एंट्री क्या है, cash account debit to capital account. तो यहाँ पर दो चीजें आ रही हैं, एक आ रहा है कैश और दूसरा आ रहा है कैपिटल। कैश हमारा डेबिट हो रहा है और कैपिटल हमारा क्रेडिट हो रहा है, इस बात को ध्यान रखना।
अब यहाँ पर कैश और कैपिटल दो चीजों के बारे में बात हो रही है, तो इसका मतलब है हमें कैश अकाउंट भी बनाना है और कैपिटल अकाउंट भी बनाना है। जितनी चीजों के बारे में, जितनी आइटम्स के बारे में जनरल एंट्री के अंदर बात होती जाएगी, उतनी आइटम्स के हम अकाउंट ओपन करते जाएंगे। तो यहाँ पर कैश और कैपिटल दो अकाउंट ओपन करने हैं। कैश हमारा डेबिट है और कैपिटल हमारा क्रेडिट है। और कितने से डेबिट और क्रेडिट हो रहा है? बीस हजार से डेबिट हो रहा है और बीस हजार से ही क्रेडिट हो रहा है। तो अब ये हमारा कैश अकाउंट हो गया और ये हमारा कैपिटल अकाउंट हो गया। हमने दो अकाउंट बना लिए। फॉर्मेट आपको आता है, डेबिट साइड में डेट पर्टिकुलर, जेएफ और अमाउंट। उसी तरीके से क्रेडिट साइड में डेट पर्टिकुलर, जेएफ और अमाउंट। तो ये हमारा फॉर्मेट हो गया। कैपिटल अकाउंट का फॉर्मेट भी आप ऐसे ही बना लोगे। कैश अकाउंट बना रहे हैं तो कैश अकाउंट का नाम आ जाएगा, कैपिटल अकाउंट बना रहे हैं तो कैपिटल अकाउंट का नाम आ जाएगा। तो यहाँ तक की बात तो आपको समझ में आ गई। सबसे पहले जनरल एंट्री के अंदर कैश अकाउंट हमारा डेबिट हो रहा था, तो हमें कैश अकाउंट के अंदर भी बीस हजार से डेबिट करना है। अब यहाँ पर ये हमारा कैश अकाउंट है, इसके अंदर डेबिट साइड में यानी लेफ्ट साइड में हमें बीस हजार लिखना है। तो यहाँ पर हमने ट्वेंटी थाउजेंड लिख दिया। अब देखो ट्वेंटी थाउजेंड को हम किस नाम से लिखेंगे। यहाँ पर कैश अकाउंट हमारा डेबिट हो रहा है, लेकिन उसकी वजह क्या है, उसका रीजन क्या है? कैश अकाउंट डेबिट होने का रीजन है कैपिटल। बिजनेस के अंदर कैपिटल आई तभी तो आपका कैश अकाउंट डेबिट हुआ। इस बीस हजार के डेबिट होने का रीजन क्या है? Capital account. ये कैपिटल अकाउंट आपका कहाँ से आया, ध्यान से देखो। यहाँ पर हमारा कैश अकाउंट डेबिट था, लेकिन क्रेडिट में क्या था? Capital account. तो जब हम Ledger Account के अंदर डेबिट ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते हैं तो उस समय पर हमें ये देखना होता है कि इसके क्रेडिट में क्या लिखा हुआ है।
लेजर के अंदर
जिस अमाउंट को हम डेबिट में लिखते हैं उस अमाउंट के क्रेडिट साइड को हम चेक करते हैं कि आखिर इस कैश अकाउंट के क्रेडिट में क्या लिखा हुआ है। तो इसके क्रेडिट में लिखा हुआ है कैपिटल अकाउंट। तो यहाँ पर जब हम अपने कैश अकाउंट के अंदर डेबिट साइड में बीस हजार लिखेंगे तो उस बीस हजार के सामने कैपिटल अकाउंट लिखा जाएगा। अभी आप मेरी बात ध्यान से सुनते चलो, एक एक करके आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी कि ये क्या करा जा रहा है, सब समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो कैश अकाउंट के अंदर हमने डेबिट में लिखा ट्वेंटी थाउजेंड और इस ट्वेंटी थाउजेंड का रीजन है हमारा कैपिटल अकाउंट, जो कि हमारे क्रेडिट में लिखा हुआ था। तो हमने लिख दिया टू कैपिटल अकाउंट। अब एक बात और समझनी है कि Ledger Account के अंदर डेबिट साइड में जो भी चीजें लिखी जाती हैं उसके सामने हम टू लिखते हैं। उसी तरीके से क्रेडिट साइड में जो भी अकाउंट लिखे जाते हैं उसके सामने हम बाय लिखते हैं। तो डेबिट में हम टू लिखते हैं और क्रेडिट में हम बाय लिखते हैं। तो हमने कैश अकाउंट को डेबिट करना था, तो हमने कैश अकाउंट के डेबिट में लिख दिया टू कैपिटल अकाउंट ट्वेंटी थाउजेंड। अब हमें कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट भी करना है। यहाँ पर आप देखो कैश अकाउंट को हमें डेबिट करना था और साथ के साथ हमें कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट भी करना है ट्वेंटी थाउजेंड से। तो कैश अकाउंट का काम हो गया। अब कैपिटल अकाउंट देखेंगे। अब देखो कैपिटल अकाउंट हमारा क्रेडिट में लिखा हुआ है और इसके डेबिट में क्या लिखा हुआ है? Cash account. तो कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट साइड में हम ट्वेंटी थाउजेंड लिख देंगे। यहाँ पर हमने कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट साइड में ट्वेंटी थाउजेंड लिख दिया। अब इस ट्वेंटी थाउजेंड का रीजन क्या है? हमारा कैश। यहाँ पर हमें कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करना था ट्वेंटी थाउजेंड से और डेबिट में लिखा था कैश अकाउंट। तो हमने कैपिटल अकाउंट में ट्वेंटी थाउजेंड से क्रेडिट तो करा, लेकिन सामने नाम लिख दिया बाय कैश अकाउंट। तो सेम वही काम करा जो हमने कैश अकाउंट के अंदर करा था। कैश अकाउंट को हमने डेबिट करना था तो हमने ये देखा कि इसके क्रेडिट में क्या लिखा हुआ है। जो चीज इसके क्रेडिट में लिखी थी उसी चीज को हमने कैश अकाउंट के डेबिट साइड में लिख दिया। उसी तरीके से हमें यहाँ पर कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करना था बीसीआर से, तो हमने कैपिटल अकाउंट को बीसीआर से क्रेडिट तो करा, लेकिन इसका जो नाम लिखा गया वो हमारा कैश अकाउंट लिखा गया,
जो कि हमारा जनरल एंट्री के अंदर कैपिटल अकाउंट के सामने डेबिट हो रखा था। तो हम कर क्या रहे हैं, हम जो है Ledger account बनाने के लिए जनरल एंट्रीज को देख रहे हैं और जनरल एंट्रीज के अंदर डेबिट क्रेडिट अमाउंट को तो सही लिख रहे हैं, लेकिन
अमाउंट के सामने जो नाम लिख रहे हैं वो नाम को लेकर हम क्रॉस कर दे रहे हैं। अगर हमें डेबिट करना है तो हम क्रेडिट वाले का नाम लिख दे रहे हैं और अगर हमें क्रेडिट करना है तो हम डेबिट वाले का नाम लिख दे रहे हैं। तो समझ में आ रही है आपको बात? अब इसी तरीके से हम आगे बढ़ते चलेंगे। बाकी इसके पीछे का लॉजिक अभी मैं आपको बताऊंगा। पहले आप दो चार अकाउंट और बना लो। यहाँ पर देखो दूसरी एंट्री है हमारी bank account debit to capital account. Bank account को हमें 2 लाख से डेबिट करना है और कैपिटल अकाउंट को हमें 2 लाख से क्रेडिट करना है। तो यहाँ पर दो अकाउंट बनेंगे, एक बैंक अकाउंट और दूसरा कैपिटल अकाउंट। कैपिटल अकाउंट हम पहले से खोल चुके हैं, तो कैपिटल अकाउंट जो हमने ओपन करा हुआ है उसी के अंदर हम 2 लाख से और क्रेडिट कर देंगे। उसके बाद अगर मैं बात करूं बैंक अकाउंट की, तो ये हमारा नया अकाउंट है, इसको हम ओपन करेंगे। तो सबसे पहले हमें बैंक अकाउंट को डेबिट करना है 2 लाख से, तो ये हमारा बैंक अकाउंट आ गया। इसके डेबिट में हमें लिखना है 2 लाख, तो यहाँ पर इसके डेबिट में हमने 2 लाख लिख दिया। अब यहाँ पर फिर वही बात आएगी। अब इस 2 लाख के सामने क्या लिखेंगे? अब इस 2 लाख के सामने वही लिखा जाएगा जो बैंक अकाउंट के सामने क्रेडिट में लिखा हुआ था। अगर हम इसकी जनरल एंट्री देखें, बैंक अकाउंट हमें डेबिट करना था, इसके सामने क्रेडिट में क्या लिखा था? कैपिटल अकाउंट। तो हमने कैपिटल अकाउंट को ही बैंक अकाउंट के यहाँ पर डेबिट साइड में लिख दिया टू कैपिटल अकाउंट और 2 लाख रुपए की अमाउंट से बैंक अकाउंट को डेबिट कर दिया। तो समझ में आ रही है आपको बात? यहाँ पर हम क्रॉस कनेक्शन बैठा रहे हैं। उसी तरीके से हमारा जो कैपिटल है, यहाँ पर देखो हमारा कैपिटल 2 लाख से क्रेडिट हो रहा था, लेकिन इसके सामने क्या लिखा हुआ है? बैंक अकाउंट। तो कैपिटल अकाउंट के अंदर हम 2 लाख रुपए क्रेडिट में लिखेंगे, लेकिन किस नाम से लिखेंगे? नाम लिखा जाएगा bank account, by bank account, क्योंकि इसके डेबिट में लिखा हुआ है बैंक अकाउंट। तो यहाँ पर आप देखो कैपिटल अकाउंट के अंदर हम दूसरी एंट्री पोस्ट करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे हम बाय बैंक अकाउंट। हमें 2 लाख रुपए से क्रेडिट करना है, तो हमने 2 लाख से अपने कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर दिया, लेकिन इसका नाम क्या लिखा? सामने इसका नाम लिखा बाय बैंक अकाउंट। तो समझ में आ रही है बात? अभी थोड़ा और रुक जाओ, 2-4 एंट्री की और पोस्टिंग कर लेते हैं, तब जाके और अच्छे से बात क्लियर हो जाएगी। बाकी इसके पीछे का लॉजिक के लिए अभी इंतजार करो, थोड़ी देर में इसके पीछे का लॉजिक भी मैं आपको बताऊंगा। अब देखो आप जो है इस कंबाइंड एंट्री की भी लेजर में पोस्टिंग कर सकते थे। अगर आपके सामने एक कंबाइंड एंट्री दे रखी होती तो आप इससे भी इनको लेजर में पोस्ट कर देते, सेम ही तरीके से पोस्टिंग होती। कैश अकाउंट हमारा डेबिट है कितने से? 20,000 से। उसी तरीके से बैंक अकाउंट भी हमारा डेबिट है कितने से? 2 लाख से, और क्रेडिट में लिखा हुआ है हमारा 2,20,000। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ध्यान से समझना। कैश अकाउंट हमें एक ओपन करना है, दूसरा हमें बैंक अकाउंट ओपन करना है और तीसरा हमें कैपिटल अकाउंट ओपन करना है। तो यहाँ पर कैश अकाउंट के अंदर हमें डेबिट साइड में 20,000 लिखना है, उसी तरीके से बैंक अकाउंट के अंदर हम 2 लाख रुपए डेबिट साइड में लिखेंगे और कैपिटल अकाउंट के अंदर 2,20,000 रुपए क्रेडिट साइड में लिखेंगे। अमाउंट आपको पता है कि कौन सी अमाउंट कहाँ पर आएगी, कौन सी अमाउंट डेबिट साइड में आएगी, कौन सी अमाउंट क्रेडिट साइड में आएगी, ये बात आपको पता है, लेकिन किस नाम से आएगी यह हमें देखना है। तो मैंने आपको अभी बताया, डेबिट अमाउंट के लिए आप क्रेडिट अकाउंट को चेक करोगे और क्रेडिट अमाउंट के लिए आप डेबिट अकाउंट को चेक करोगे। तो यहाँ पर कैश अकाउंट को हमें 20,000 से डेबिट तो करना है, लेकिन इसका क्रेडिट क्या है? इसका क्रेडिट है हमारे पास कैपिटल अकाउंट। तो कैश अकाउंट के अंदर हम 20,000 से डेबिट कर देंगे और नाम लिख देंगे टू कैपिटल अकाउंट। समझ में आ रही है आपको बात? यहाँ पर आप देख सकते हो हमने यही किया था, हमने कैश अकाउंट के डेबिट साइड में लिख दिया था टू कैपिटल अकाउंट। तो समझ में आ गई बात? अब यहाँ पर देखो दूसरा है हमारा बैंक अकाउंट। बैंक अकाउंट को हमें डेबिट करना है 2 लाख से, 2 लाख से बैंक अकाउंट को डेबिट करा जाएगा, अमाउंट तो ठीक है, लेकिन इस अमाउंट को किस नाम से लिखा जाएगा, तो यह अमाउंट लिखने के लिए हम क्रेडिट अकाउंट को चेक करेंगे। तो इसके क्रेडिट में भी लिखा हुआ है कैपिटल अकाउंट, तो इसका मतलब है कि ये 2 लाख की अमाउंट भी कैपिटल अकाउंट के नाम से लिखी जाएगी। तो हमें बैंक अकाउंट को 2 लाख से डेबिट करना है, तो यहाँ पर हमने बैंक अकाउंट को 2 लाख से डेबिट करा और जिसका रीजन है हमारे पास टू कैपिटल अकाउंट। तो समझ में आ रही है बात। उसी तरीके से अगर यहाँ पर मैं कैपिटल अकाउंट को देखूं तो कैपिटल अकाउंट के अंदर क्रेडिट कर रखा है 2,20,000 रुपए, तो हमें जो है कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करना है 2,20,000 से, तो अमाउंट तो आ जाएगी कैपिटल अकाउंट के क्रेडिट साइड में 2,20,000 की अमाउंट हम लिख देंगे, लेकिन इसको किस नाम से लिखना है, तो देखो इस कैपिटल अकाउंट के डेबिट अकाउंट को हम चेक करेंगे। डेबिट में हमारे पास दो अकाउंट आ रहे हैं, एक आ रहा है हमारा 20,000 का कैश अकाउंट और दूसरा आ रहा है हमारे पास 2 लाख का बैंक अकाउंट। तो इस 2,20,000 के क्रेडिट होने के हमारे पास दो रीजन है, पहला रीजन है कैश अकाउंट और दूसरा रीजन है बैंक अकाउंट। तो यहाँ पर जो है हम कैपिटल अकाउंट के अंदर 2,20,000 को क्रेडिट तो करेंगे, लेकिन नाम होंगे दो अलग अलग, कैश अकाउंट 20,000 होगा और बैंक अकाउंट 2 लाख होगा। तो यही काम अभी हमने किया था, कैपिटल अकाउंट के अंदर हमने 2,20,000 को क्रेडिट तो किया था, लेकिन दो अलग अलग नाम से किया था, बाय कैश अकाउंट 20,000 और बाय बैंक अकाउंट 2 लाख। तो समझ में आ रही है आपको बात। अब देखो कुछ बच्चों को ये सारी बातें पहले से पता होंगी, तो जिसको पहले से पता है बहुत बढ़िया, लेकिन मुझे सबको साथ में लेके चलना है तो मुझे सारी बात अच्छे से डिटेल में बतानी होगी। तो ये हमारी पहली एंट्री हो गई। अब अगर मैं दूसरी एंट्री की बात करूं तो दूसरी एंट्री हमारी purchase account debit to Sumit account. यहाँ पर हमारा परचेज डेबिट हो रहा है, परचेज हमारा डेबिट हो रहा है 1 लाख से, तो हम जो है एक परचेज अकाउंट खोल लेंगे। उसी तरीके से सुमित हमारा क्रेडिट हो रहा है 1 लाख से, तो हम एक सुमित अकाउंट भी खोल लेंगे। परचेजेस अकाउंट के अंदर 1 लाख को हमें डेबिट करना है, तो अमाउंट हमारा आ गया 1 लाख। अब इस अमाउंट को हम किस नाम से लिखेंगे, 1 लाख का परचेज डेबिट होने का रीजन क्या है, तो इसका रीजन है सुमित, सुमित अकाउंट, जो कि हमारे क्रेडिट में लिखा हुआ है। तो हमें परचेज अकाउंट को डेबिट करना है, तो फटाफट परचेज अकाउंट ओपन करते हैं। तो यहाँ पर हमने परचेज अकाउंट को ओपन करा और हमें 1 लाख डेबिट करना है, तो यहाँ पर हमने 1 लाख डेबिट में लिख दिया। अब इसका रीजन क्या है, इसका रीजन है टू सुमित अकाउंट, इसको हम सुमित अकाउंट के नाम से लिखेंगे। तो समझ में आ रही है बात। उसी तरीके से अब हमें सुमित अकाउंट को भी क्रेडिट करना है, सुमित का एक अकाउंट खोलना पड़ेगा और सुमित अकाउंट के अंदर 1 लाख रुपए क्रेडिट करने हैं। लेकिन इस सुमित अकाउंट का रीजन क्या है, इसका रीजन है परचेज अकाउंट। जब हमने उधार में गुड्स परचेज करे हैं तभी तो हमारे पास सुमित नाम की लाइबिलिटी आई है, तो सुमित हमारा क्रेडिटर बना, इसका रीजन क्या है, हमारी क्रेडिट परचेजेस। तो सुमित अकाउंट के अंदर 1 लाख रुपए हम क्रेडिट में लिख देंगे, लेकिन किस नाम से लिखेंगे, परचेजेस अकाउंट के नाम से लिखेंगे। तो यहाँ पर हमने सुमित अकाउंट ओपन कर लिया। अभी सुमित अकाउंट के क्रेडिट में हमें 1 लाख रुपए लिखना है, लेकिन किस नाम से लिखेंगे, बाय परचेज अकाउंट के नाम से। तो समझ में आ रही है बात, यहाँ तक की बात क्लियर हो गई। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा salary account debit to bank account. एक हमें सैलरी अकाउंट खोलना पड़ेगा, दूसरा हमारा बैंक अकाउंट पहले से खुला हुआ है। तो सैलरी अकाउंट को हमें 10,000 से डेबिट करना है, उसी तरीके से बैंक अकाउंट को हमें 10,000 से क्रेडिट करना है। तो हम क्या करेंगे, सैलरी अकाउंट में 10,000 को डेबिट कर देंगे, लेकिन किस नाम से डेबिट करेंगे, तो इसका क्रेडिट अकाउंट देखा जाएगा, क्रेडिट है बैंक अकाउंट, तो बैंक अकाउंट के नाम से सैलरी अकाउंट के अंदर 10,000 रुपए डेबिट हो जाएंगे। तो चलते हैं फटाफट सैलरी अकाउंट खोलते हैं। तो सैलरी अकाउंट के अंदर 10,000 को हमें डेबिट करना है, लेकिन किस नाम से करना है, to bank account, bank account के नाम से करना है।
तो समझ में आ गई बात। अब यहाँ पर हमें बैंक अकाउंट को क्रेडिट भी करना है, कितने से करना है, दस हजार से। अब इसके डेबिट में क्या है, इसके डेबिट में है सैलरी अकाउंट, तो बैंक अकाउंट को क्रेडिट करा जाएगा दस हजार से, लेकिन किस नाम से, सैलरी अकाउंट के नाम से। तो ये हमारा बैंक अकाउंट है जो कि हमारा पहले से ओपन है, इसके अंदर हमें दस हजार को क्रेडिट करना है, लेकिन किस नाम से करना है, सैलरी अकाउंट के नाम से। तो बाय सैलरी अकाउंट आ गया हमारा, दस हजार क्रेडिट हो गया। तो समझ में आ रही है बात। अब नेक्स्ट है हमारा rent account debit to cash account. Rent account खोलेंगे हम, रेंट अकाउंट हमारा डेबिट होगा बीस हजार से। रेंट अकाउंट के डेबिट साइड में बीस हजार रुपये लिखेंगे, लेकिन किस नाम से लिखे जाएंगे, टू कैश अकाउंट के नाम से। क्रेडिट में कैश अकाउंट है। उसी तरीके से कैश अकाउंट के अंदर हमें बीस हजार क्रेडिट करने हैं, तो कैश अकाउंट के अंदर बीस हजार को क्रेडिट करेंगे, और किस नाम से क्रेडिट होगा, तो क्रेडिट होगा रेंट अकाउंट के नाम से। यहाँ पर डेबिट में रेंट अकाउंट लिखा हुआ है, तो रेंट अकाउंट के अंदर ट्वेंटी थाउजेंड डेबिट होगा कैश अकाउंट के नाम से, और कैश अकाउंट के अंदर ट्वेंटी थाउजेंड क्रेडिट होगा रेंट अकाउंट के नाम से। तो समझ में आ रही है बात। तो चलते हैं फटाफट Ledger Posting करते हैं। तो यहाँ पर कैश अकाउंट के अंदर हमें ट्वेंटी थाउजेंड को क्रेडिट करना है, लेकिन किस नाम से करना है, नाम आएगा यहाँ पर रेंट अकाउंट। अब चलते हैं रेंट अकाउंट पे, रेंट अकाउंट को ओपन करते हैं। तो ये हमारा रेंट अकाउंट है। रेंट अकाउंट के अंदर हमें बीस हजार को डेबिट करना था, लेकिन किस नाम से डेबिट करना था, कैश अकाउंट के नाम से डेबिट करना था। तो यहाँ पर हमने लिख दिया टू कैश अकाउंट। तो समझ में आ गया, ये हमारा रेंट अकाउंट ट्वेंटी थाउजेंड से डेबिट हो गया। अब लास्ट है हमारे पास furniture account debit to cash account. तो हम एक फर्नीचर अकाउंट खोलेंगे जिसको हम डेबिट करेंगे थर्टी थाउजेंड से। अब डेबिट में थर्टी थाउजेंड तो आ जाएगा, लेकिन किस नाम से लिखा जाएगा, टू कैश अकाउंट के नाम से लिखा जाएगा। उसी तरीके से जब हम कैश अकाउंट को तीस हजार से क्रेडिट करेंगे तो किस नाम से क्रेडिट करेंगे, नाम लिखा जाएगा बाय फर्नीचर अकाउंट। तो समझ में आ रही है बात। फर्नीचर अकाउंट के अंदर डेबिट होगा तीस हजार टू कैश अकाउंट के नाम से, और कैश अकाउंट के अंदर क्रेडिट होगा तीस हजार बाय फर्नीचर अकाउंट के नाम से। तो क्लियर हो रहा है। तो चलते हैं फटाफट। यहाँ पे सबसे पहले मैं कैश अकाउंट की बात कर लेता हूँ। तो कैश अकाउंट के अंदर हमें क्रेडिट करना था थर्टी थाउजेंड, तो तीस हजार से हमें क्रेडिट करना है, नाम लिखेंगे हम फर्नीचर अकाउंट। उसी तरीके से फर्नीचर अकाउंट को देखते हैं। फर्नीचर अकाउंट को हमें डेबिट करना है कितने से, तीस हजार से। तो फर्नीचर अकाउंट हमारा डेबिट होगा थर्टी थाउजेंड से, लेकिन नाम लिखा जाएगा टू कैश अकाउंट। तो समझ में आ गई बात, किस तरीके से जनरल एंट्रीज से हम Ledger Posting करते हैं, लेजर बनाते हैं, ये आपको समझ में आ गया। तो यहाँ पर अभी बात खत्म नहीं हुई, ध्यान से सुनते चलो। सबसे पहले हम जनरल एंट्री से Ledger Account के अंदर Ledger Posting कर लेते हैं। हम जो है हर आइटम का अलग-अलग अकाउंट खोल लेते हैं और उसके हिसाब से एंट्रीज की पोस्टिंग कर लेते हैं। तो ये हमारा पहला काम कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं अपने सेकंड स्टेप के ऊपर। सेकंड स्टेप आता है हमारा बैलेंसिंग का। हमें इस Ledger Account को बैलेंस करना होता है। यहाँ पर ध्यान से देखो, पहला अकाउंट था हमारा कैश अकाउंट, हमें इस कैश अकाउंट को बैलेंस करना है। अब बैलेंस करने का क्या मतलब है, तो देखो एक बात हमें अच्छे से पता है कि अकाउंट्स के अंदर डेबिट इक्वल टू क्रेडिट होता है। जितनी अमाउंट हमारी डेबिट होती है उतनी ही अमाउंट हम क्रेडिट में भी लिखते हैं। तो अकाउंट्स के अंदर हमेशा डेबिट इक्वल टू क्रेडिट रहेगा, इसको कोई मना नहीं कर सकता।
तो यहाँ पर कैश अकाउंट के अंदर अभी तक हमने कौन कौन सी एंट्रीज को रिकॉर्ड करा एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर हमने कैपिटल अकाउंट लिखा था ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हजार से कैपिटल अकाउंट को डेबिट करा था। उसके बाद बीस हजार से रेंट अकाउंट को क्रेडिट करा था और तीस हजार से फर्नीचर अकाउंट को क्रेडिट करा था। तो इतना काम अभी तक हम कर चुके हैं। अब मैंने आपको बोला कि हमें डेबिट इक्वल टू क्रेडिट करना है, यानी debit side equal to credit side होनी चाहिए। अब अगर जरा आप डेबिट साइड का टोटल करो तो कितना आ रहा है बीस हजार, और क्रेडिट साइड का टोटल करो तो कितना आ रहा है बीस हजार प्लस तीस हजार पचास हजार। तो यहाँ पर क्रेडिट साइड का टोटल पचास हजार आ रहा है, जबकि डेबिट साइड का टोटल बीस हजार आ रहा है। इसका मतलब है डेबिट इक्वल टू क्रेडिट तो नहीं हो रहा। तो हमें हर हालत में डेबिट इक्वल टू क्रेडिट करना है। एक बात हमें पता है कि क्रेडिट साइड हमारी यहाँ पर बड़ी है और डेबिट साइड हमारी यहाँ पर छोटी है। तो हम क्या करते हैं, हम जो है लेजर के अंदर जिस साइड का टोटल बड़ा होता है उस साइड के टोटल को दूसरे साइड भी लिख देते हैं। यहाँ पर क्रेडिट साइड का टोटल बड़ा है, पचास हजार टोटल आ रहा है, तो इसी पचास हजार को यहाँ पर हम डेबिट साइड में भी लिख देंगे। ये हमने पचास हजार लिख दिया, तो अब डेबिट भी इक्वल हो गया और क्रेडिट भी इक्वल हो गया, दोनों में पचास पचास हजार आ गया। लेकिन जब हम डेबिट साइड का टोटल कर रहे हैं तो वो तो अभी भी बीस हजार आ रहा है, यानी कितना कम है, तीस हजार कम है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर तीस हजार लिख देते हैं। यहाँ पर हमने थर्टी थाउजेंड लिख दिया और जैसे ही हमने यहाँ पर थर्टी थाउजेंड लिखा, हमारा डेबिट और क्रेडिट दोनों के दोनों बैलेंस हो गया। हमने बैलेंसिंग कर ली, हमने डेबिट इक्वल टू क्रेडिट कर दिया। जितनी अमाउंट डेबिट कम पड़ रही थी उतनी अमाउंट यहाँ पर हमने लिख दी। अभी इसके पीछे का लॉजिक मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आप समझ लो कि हम करते क्या है। इसका सारा लॉजिक आपको पता चल जाएगा, उसके बाद ये कोई रट्टा मारने वाली बात नहीं है। लेकिन एक बार आप समझ लो हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पर बैलेंसिंग कर रहे हैं। क्रेडिट हमारा पचास हजार था, डेबिट हमारा बीस हजार था, तो कितना कम पड़ रहा था तीस हजार, तो तीस हजार हमने यहाँ पर लिख दिया। तो अब हमारा ये डेबिट भी पचास हजार पूरा हो गया। अभी जो तीस हजार हमने लिखा, ये हमने बैलेंसिंग करने के लिए लिखा, हमने क्रेडिट साइड को डेबिट साइड से बैलेंस करने के लिए लिखा, तो इसीलिए इसका नाम पड़ता है बैलेंस सीडी। अब ये बैलेंस सीडी क्या चीज है, तो सी ऑब्लिक डी का मतलब होता है कैरिड डाउन। तो यहाँ पर इस तीस हजार को बोला जाएगा टू बैलेंस सीडी, यानी टू बैलेंस कैरिड डाउन। अब इसका मतलब क्या है, इसका लॉजिक क्या है, तो आप जरा वो भी समझ लेते हैं। तो देखो ध्यान से सुनना, कैश अकाउंट हमारा एक असेट अकाउंट है। असेट अकाउंट को लेकर हमारे पास एक रूल था कि असेट बढ़ता है तो डेबिट होता है, कम होता है तो क्रेडिट होता है। अकाउंटिंग के अंदर हमारे पास दो अप्रोचेज होते हैं, एक होती है हमारी मॉडर्न अप्रोच, दूसरी होती है हमारी ट्रेडिशनल अप्रोच। मैंने आपको जनरल एंट्री सिखाई थी मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से, क्योंकि अगर आप मॉडर्न अप्रोच को फॉलो करते हो तो आपका अकाउंटिंग करना आसान हो जाता है। तो मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से ही हम अपनी अकाउंटिंग के सभी आइटम्स को पांच कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, असेट, लायबिलिटी, कैपिटल, रिवेन्यू और एक्सपेंस। जिसके अंदर मैंने आपको असेट का रूल बताया था, असेट जब बढ़ता है तो हम डेबिट करते हैं, असेट जब कम होता है तो हम क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ पर कैश हमारा असेट है, बिजनेस के अंदर जब भी कैश बढ़ेगा तो उसको हम डेबिट कर देंगे और बिजनेस के अंदर से कैश जब भी कम होगा तो उसको हम क्रेडिट कर देंगे। तो यहाँ तक की बात समझ में आ रही है। यहाँ पर हुआ क्या था, हमारे पास बीस हजार की कैपिटल कैश में आई थी, तो बिजनेस के अंदर हमारा कैश इंक्रीज हुआ था बीस हजार से, तो इसीलिए जो है हमने कैश अकाउंट के अंदर बीस हजार को डेबिट करा था, यानी हमारा कैश अकाउंट बीस हजार से इंक्रीज हो गया।
अब एक मिनट, एक काम करो, आप इस बीस हज़ार को अस्सी हज़ार कर दो। यहाँ पर जो है सबसे पहले हम अपने क्वेश्चन के अंदर सही करेंगे, इस बीस हज़ार को अस्सी हज़ार कर दो। बीस हज़ार में कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन अभी आपको कैश अकाउंट का नेगेटिव बैलेंस समझना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, उसको हम बाद में समझते हैं। पहले यहाँ पर आप बीस हज़ार को अस्सी हज़ार कर दो। उसी तरीके से यहाँ पर भी इस बीस हज़ार को आप अस्सी हज़ार कर दो, ये आपका अस्सी हज़ार हो जाएगा। इसको भी अस्सी हज़ार कर दो, कैश अकाउंट अस्सी हज़ार टू कैपिटल अकाउंट अस्सी हज़ार। उसके बाद यहाँ पर ये कैपिटल अकाउंट को भी अस्सी हज़ार कर दो। हम ये मान के चलेंगे कि बिजनेस के अंदर कैश में अस्सी हज़ार की कैपिटल आई है, बीस हज़ार को हमने अस्सी हज़ार कर लिया। लॉजिक हमारा सेम है, बस यहाँ पर हम अमाउंट को चेंज कर रहे हैं। अब कैश टू कैपिटल अकाउंट की एक एंट्री यहाँ पर भी हुई थी, ये आपने बीस हज़ार लिखा था कैपिटल अकाउंट के अंदर, तो इसको भी आप अस्सी हज़ार कर लो, तो यहाँ पर ये अस्सी हज़ार आ गया। अब बातें ज़्यादा आसान हो जाएंगी। बीस हज़ार भी सही था, लेकिन वो फिर यहाँ पर कैश का नेगेटिव बैलेंस आ जाता, तो आपको समझने में दिक्कत हो जाती है। इसको मैं एक बार सही कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोबारा देखते हैं, एक बार दोबारा समझते हैं। ये हमारा कैश अकाउंट है। कैश अकाउंट का मतलब है हमारा असेट अकाउंट। असेट जब भी बढ़ता है तो उसको हम डेबिट करते हैं, असेट जब भी कम होता है तो उसको हम क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ पर हमने डेबिट में लिखा हुआ है टू कैपिटल अकाउंट एटी थाउजेंड, इसका मतलब है बिजनेस के अंदर कैपिटल का अस्सी हज़ार का कैश आया था, तो कैपिटल की वजह से बिजनेस का कैश इंक्रीज हो गया, और जब भी हमारा कैश इंक्रीज होता है तो उसको हम डेबिट करते हैं। तो इसीलिए जो है यहाँ पर हमने अस्सी हज़ार को डेबिट करा था। उसी तरीके से अगर मैं क्रेडिट की बात करूँ तो यहाँ पर हमने बीस हज़ार का रेंट कैश में पे करा था, उसके बाद हमने एक फर्नीचर खरीदा था तीस हज़ार का, वो भी कैश में। तो टोटल हमने पचास हज़ार का कैश पे करा है, यानी हमारे बिजनेस से पचास हज़ार का कैश कम हुआ है। पचास हज़ार का कैश हमारे बिजनेस से निकला है। जब भी हमारा कैश कम होता है तो उसको हम क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ पर हमने पचास हज़ार से अपने कैश अकाउंट को क्रेडिट करा था। तो समझ में आ रही है बात? तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि बिजनेस के पास अब इस टाइम पर कितना कैश बचा हुआ है, अस्सी हज़ार का कैश बिजनेस के अंदर आया था कैपिटल के नाम का, उसमें से पचास हज़ार की कैश पेमेंट हम कर चुके हैं, बीस हज़ार का हमने रेंट पे करा है और तीस हज़ार का हमने फर्नीचर परचेस कर लिया। टोटल पचास हज़ार का कैश बिजनेस से कम हो चुका है। तो अस्सी हज़ार का कैश इंक्रीज हुआ था, पचास हज़ार का कैश डिक्रीज हो गया। तो अभी बिजनेस के अंदर तीस हज़ार का कैश बचेगा। तो ये तीस हज़ार यहाँ पर इसी कैश बैलेंस को डिनोट कर रहा है। तीस हज़ार यहाँ पर कहाँ से आया? तो मैंने आपको बताया था कि हमें अकाउंट को बैलेंस करना होता है, हमें डेबिट और क्रेडिट को बैलेंस करना होता है। अभी आप यहाँ पर ये बैलेंस वाले तीस हज़ार को हटा दो। जनरल एंट्री से जो हमने पोस्टिंग करी थी उसके अंदर तो सिर्फ ये तीन चीजें थी, कैपिटल अकाउंट का अस्सी हजार, रेंट का बीस हजार और फर्नीचर का तीस हजार। तो यहाँ पर मैंने आपको बोला था कि हमें डेबिट और क्रेडिट को इक्वल करना है। डेबिट का टोटल आ रहा था अस्सी हजार और क्रेडिट का टोटल आ रहा था पचास हजार, तीस हजार प्लस बीस हजार, पचास हजार आ रहा था। तो हमने क्या करा, जिसका टोटल ज्यादा आ रहा है, जिस साइड का टोटल ज्यादा आ रहा है उस साइड के टोटल को दूसरे साइड भी लिख दिया। यहाँ पर अस्सी हजार डेबिट में आ रहा था तो अस्सी हजार हमने क्रेडिट में भी लिख दिया। अब हमारा ये डेबिट और क्रेडिट इक्वल हो गया। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि क्रेडिट साइड में अस्सी हजार में कितना कम पड़ रहा है, तो आप बता सकते हो पचास हजार यहाँ पर आ रहा है और अस्सी हजार में ये तीस हजार रुपये कम पड़ रहा है। तो यहाँ पर आप तीस हजार लिख दोगे। तो जैसे ही आपने यहाँ पर तीस हजार लिखा, आपका क्रेडिट का टोटल भी अस्सी हजार हो गया। अब ये तीस हजार को हम यहाँ पर नाम दे रहे हैं बैलेंस सीडी। सीडी का मतलब होता है कैरेट डाउन, तो यहाँ पर हम इसको बोलते हैं बैलेंस कैरेट डाउन। तो अब ये क्या होता है, तो अभी हमने देखा था कि अस्सी हजार का कैश बिजनेस के अंदर आया था, जिसमें से पचास हजार का कैश बिजनेस से चला गया। तो हमारे पास बिजनेस के अंदर इस टाइम पर कितना कैश पड़ा हुआ है, तीस हजार। यहाँ पर ये जो तीस हजार रुपये है ना, बाय बैलेंस सीडी, ये तीस हजार का हमारा कैश बैलेंस है। सीडी का मतलब होता है कैरिड डाउन। कैरिड डाउन का मतलब है कि आप अभी इसको कैरी करके नेक्स्ट ईयर में लेके जाओगे। अभी ये जो तीस हजार का कैश है ये आपके पास इस ईयर के एंड में बच जाएगा और इस तीस हजार के कैश को आप नेक्स्ट ईयर में कैरी फॉरवर्ड करोगे, यानी नेक्स्ट ईयर में इसको लेकर जाओगे। नेक्स्ट ईयर में भी तीस हजार का कैश आपके साथ चलेगा। जब आप नेक्स्ट ईयर की अकाउंटिंग करोगे तो वहां पर सबसे पहले आप तीस हजार का कैश लिखोगे। तो नेक्स्ट ईयर में कैसे लिखा जाएगा उसके बारे में अगले एग्जाम्पल में बात करेंगे। अभी फिलहाल आप यहाँ पर समझो, ये जो तीस हजार का कैश बैलेंस है इसको बोलते हैं हम क्लोजिंग बैलेंस। ये हमारे कैश अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस है। जब हमने कैश अकाउंट को बंद करा, क्लोज करा, तो हमें पता चला कि हमारे पास तीस हजार का कैश बैलेंस बचा हुआ है, जिसको हमने बाय बैलेंस सीडी के नाम से लिख दिया। जब भी हम किसी अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस निकालते हैं तो वहां पर हम बैलेंस सीडी लिखते हैं। यहाँ पर इसको सही कर लेना, यहाँ पर बाय बैलेंस सीडी आएगा, टू लिखा हुआ है ना, बाय कर लेना, तो ये आपका बाय बैलेंस सीडी हो जाएगा। तो समझ में आ रही है आपको बात? तो कैश अकाउंट हमारा असेट अकाउंट है, असेट बढ़ता है तो डेबिट और कम होता है तो क्रेडिट। अभी Ledger Account को पढ़ते कैसे हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा कि जनरल एंट्री के बिना भी हम Ledger Account बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं वो अभी बताऊंगा। पहले आप यहाँ पर एक और बात समझो, ये जो बाय बैलेंस सीडी लिखा हुआ है इसको बोलते हैं हम डेबिट बैलेंस। यहाँ पर इसको डेबिट कर लेना, हमने बीस हजार को अस्सी हजार करा तो इसकी वजह से सब कुछ उल्टा हो गया, तो आप इसको डेबिट बैलेंस कर लेना। तो ये हमारा डेबिट बैलेंस है। अब लिखा क्रेडिट में है लेकिन बोल रहे हैं हम डेबिट बैलेंस, तो इसका क्या मतलब है? तो ध्यान से समझो, ये कौन सा बैलेंस होगा, डेबिट बैलेंस होगा कि क्रेडिट बैलेंस होगा, ये हम कैसे डिसाइड करते हैं? तो ये तय करेगा कि आखिर आपकी डेबिट साइड बड़ी है कि क्रेडिट साइड बड़ी है। जब आपने अपने अमाउंट का टोटल करा तो डेबिट साइड ज्यादा आया कि क्रेडिट साइड ज्यादा आया। तो यहाँ पर कैश अकाउंट के अंदर हमारा डेबिट साइड ज्यादा था, डेबिट साइड में अस्सी हजार था जबकि क्रेडिट साइड में सिर्फ पचास हजार था। तीस हजार तो हमने बैलेंस सीडी लिखा है। यहाँ पर कैश अकाउंट के क्रेडिट साइड का टोटल था पचास हजार जबकि डेबिट साइड का टोटल था अस्सी हजार। तो जो साइड ज्यादा थी उसी साइड का बैलेंस भी कहलाएगा। तो यहाँ पर डेबिट साइड ज्यादा थी इसीलिए भले ही हम इसको क्रेडिट में लिख रहे हैं लेकिन हम इसको बोलेंगे डेबिट बैलेंस। क्रेडिट में तो हम इसको सिर्फ इसीलिए लिख रहे हैं क्योंकि हमें अपने अकाउंट को बैलेंस करना है। क्रेडिट साइड में हमने यहाँ पर अपना तीस हजार लिख दिया तो हमारा क्रेडिट साइड का टोटल अस्सी हजार हो गया, तो हमारा अकाउंट बैलेंस हो गया, डेबिट और क्रेडिट इक्वल हो गया। बाकी है ये हमारा डेबिट बैलेंस ही।
डेबिट साइड की एंट्रीज का मतलब होता है कि हमारे बिजनेस के अंदर कैश आया और क्रेडिट साइड की एंट्रीज का मतलब होता है कि हमारे बिजनेस से कैश गया। तो टोटल हमारे पास अस्सी हजार का कैश आया था जिसमें से पचास हजार का कैश चला गया।
तो अगर मैं यहाँ पर पचास हजार को काटता हूँ, बीस हजार प्लस तीस हजार, ये पचास हजार का कैश हमारे पास से चला गया, तो अस्सी हजार में से पचास हजार का कैश चला गया, तो अभी भी यहाँ पर डेबिट साइड में तीस हजार का कैश बचा हुआ है। तो तीस हजार का कैश तो डेबिट साइड में बचा हुआ है, लेकिन लिख रहे हैं इसको हम क्रेडिट साइड में क्योंकि हमें अपने अकाउंट को बैलेंस करना है, हमें डेबिट क्रेडिट को इक्वल करना है। तो ये बैलेंस हमारा डेबिट साइड का है, लेकिन जब हम अपने अकाउंट को क्लोज कर रहे हैं तो लिखा जा रहा है क्रेडिट साइड में। तो समझ में आ रही है बात? जिस साइड का अमाउंट बड़ा होता है उसी साइड का बैलेंस कहलाता है।
अब देखो एक और चीज समझते हैं, मैं आपको एंट्रीज को पढ़ना सिखाऊं कि Ledger Account में से एंट्रीज को कैसे पढ़ा जाता है। हमारी सबसे पहली एंट्री थी cash account debit to capital account, याद है आपको? हमारी सबसे पहले एंट्री थी cash account debit to capital account अस्सी हजार। तो यहाँ पर कैश अकाउंट डेबिट है और कैपिटल अकाउंट क्रेडिट है। अब मैं इस एंट्री को आपको पढ़ना सिखाता हूँ Ledger Account के अंदर। यहाँ पर हम क्या करते हैं, अगर हम लेफ्ट साइड को पढ़ रहे हैं यानी डेबिट साइड को पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले हम अकाउंट के नाम को पढ़ेंगे। हम ऐसे बोलते हैं इसको cash account debit to capital account. यहाँ पर हमारे कैपिटल अकाउंट लिखा है, cash account debit to capital account. ये हमारी एंट्री हो गई अस्सी हजार की। अब क्रेडिट साइड की अगर मैं बात करूं तो क्रेडिट साइड में लिखा हुआ है रेंट और फर्नीचर। अब जरा रेंट और फर्नीचर की एंट्री को देखते हैं। एंट्री क्या थी? Rent account debit to cash account बीस हजार और furniture account debit to cash account तीस हजार। तो अब इस एंट्री को पढ़ के देखते हैं कैसे पढ़ा जाएगा। तो क्रेडिट साइड को कैसे पढ़ते हैं, ध्यान से सुनो। क्रेडिट साइड में सबसे पहले हम क्रेडिट साइड में लिखी हुई आइटम को पढ़ते हैं, क्रेडिट साइड में लिखी हुई एंट्री को पढ़ते हैं। जब क्रेडिट साइड की एंट्री को पढ़ रहे हैं तो ऐसे पढ़ा जाता है rent account debit to cash account. पहले क्रेडिट साइड की एंट्री को पढ़ते हैं, उसके बाद अकाउंट के नाम को पढ़ते हैं। Rent account debit to cash account कितना है, बीस हजार। उसी तरीके से दूसरा पढ़ेंगे furniture account debit to cash account कितना है, तीस हजार। तो आप इस तरीके से ही पढ़ सकते हो। अगर मैं आपसे बोलता हूं कि जर्नल एंट्री से लेजर बनाओ तो वो तो आप बना ही लोगे, लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं कि लेजर से जर्नल एंट्री बनाओ तो आप बना सकते हो? तो बिल्कुल। तो यहाँ पर मैं आपको यही सिखा रहा हूँ। तो ये होता है एंट्रीज पढ़ने का तरीका। अभी हम कैपिटल अकाउंट की एंट्रीज को भी पढ़ेंगे तो आपको बात और अच्छे से समझ में आएगी। पहले यहाँ तक की बात देख लो, इतनी बात आपको क्लियर हो गई। अब चलते हैं कैपिटल अकाउंट को। एक बार कैपिटल अकाउंट को और समझ लो तो आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। तो कैपिटल अकाउंट का रूल क्या होता है? तो कैपिटल अकाउंट का मतलब है कैपिटल। कैपिटल का रूल क्या होता है? कैपिटल बढ़ता है तो क्रेडिट होता है और कैपिटल कम होता है तो डेबिट होता है। यह हम सबको पता है, हमने जर्नल एंट्रीज के अंदर सीखा था। यहाँ पर क्रेडिट में हमारे पास अस्सी हजार रुपये लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब होगा कि हमारे बिजनेस के अंदर अस्सी हजार का कैपिटल इंक्रीज हुआ होगा। कैपिटल बढ़ता है तो क्रेडिट करते हैं, तो अस्सी हजार का कैपिटल इंक्रीज हुआ है, इसका मतलब साफ है। और साथ के साथ दो लाख भी हमने क्रेडिट कर रखा है, तो इसका मतलब भी क्लियर है कि दो लाख का कैपिटल हमारा और इंक्रीज हुआ होगा। तो टोटल हमारा दो लाख अस्सी हजार का कैपिटल इंक्रीज होगा। अभी हमने देखा था कि हमारे बिजनेस के अंदर अस्सी हजार की कैश में कैपिटल आई थी और दो लाख की कैपिटल चेक के थ्रू आई थी। तो इसका मतलब टोटल हमारी बिजनेस के अंदर दो लाख अस्सी हजार की कैपिटल आई थी। तो इसीलिए जो है हमने कैपिटल अकाउंट को दो लाख अस्सी हजार से क्रेडिट करा था। तो समझ में आ रही है आपको बात? तो यहाँ पर दो लाख अस्सी हजार की कैपिटल हमारे बिजनेस के अंदर पड़ी हुई है। तो अब इस कैपिटल में से हमने कुछ भी पैसा नहीं निकाला। अगर हम कैपिटल को विड्रॉ करते, कुछ कैपिटल को बिजनेस से निकालते तो उसको हम डेबिट साइड में लिखते, लेकिन अब यहाँ पर डेबिट साइड में कुछ नहीं लिखा। तो अब अगर मैं यहाँ पर कैपिटल अकाउंट की बैलेंसिंग करूं तो क्रेडिट साइड का टोटल आ रहा है दो लाख अस्सी हजार, जबकि डेबिट साइड का टोटल आ रहा है जीरो। डेबिट साइड में तो कोई एंट्री लिखी नहीं हमने, तो डेबिट साइड का टोटल जीरो था। लेकिन हमें जो है डेबिट और क्रेडिट को इक्वल करना है, तो हम क्या करेंगे, हम डेबिट साइड में भी दो लाख अस्सी हजार रुपए लिख देंगे।
तो अब यहाँ पर डेबिट साइड का टोटल कितना आ रहा है, जीरो। तो दो लाख अस्सी हजार में कितना कम है, पूरा का पूरा दो लाख अस्सी हजार कम है। तो जितना कम पड़ रहा है, जितना डिफरेंस आ रहा है, उसको हम यहाँ पर लिख देंगे दो लाख अस्सी हजार।
ऊपर कैश अकाउंट के अंदर हमारा तीस हजार कम पड़ रहा था, क्रेडिट साइड का टोटल आ रहा था पचास हजार, जबकि यहाँ पर नीचे लिखा था अस्सी हजार, तो अस्सी हजार में तीस हजार कम पड़ रहा था, तो इसीलिए यहाँ पर हमने तीस हजार लिखा था, जो कि हमारा बैलेंस सीडी बना था। उसी तरीके से यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कैपिटल अकाउंट के डेबिट साइड में जीरो अमाउंट है, तो यहाँ पर कितना कम पड़ रहा है, यहाँ पर पूरा का पूरा दो लाख अस्सी हजार रुपये कम पड़ रहा है। तो जो डिफरेंस आता है, जो कम पड़ता है, उसको हम यहाँ पर लिख देते हैं और ये हमारा बैलेंस सीडी बन जाता है।
ये अब हमारा डेबिट साइड और क्रेडिट साइड इक्वल हो गया। तो ये बैलेंस सीडी है। बैलेंस सीडी का मतलब है कि आपके कैपिटल अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस है। हम बोल सकते हैं कि ईयर के एंड में आपके पास बिजनेस के अंदर दो लाख अस्सी हजार की कैपिटल पड़ी हुई है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि ये दो लाख अस्सी हजार रुपए आपका डेबिट बैलेंस है कि क्रेडिट बैलेंस है, तो आप क्या बोलोगे? लिखा तो डेबिट साइड में है, लेकिन ये हमारा क्रेडिट बैलेंस है, क्योंकि क्रेडिट साइड की अमाउंट ज्यादा थी, तो जिस साइड की अमाउंट ज्यादा होती है उसी साइड का बैलेंस कहलाता है। तो ये हमारा क्रेडिट बैलेंस है जो कि अकाउंट क्लोज करते समय डेबिट साइड में आ रहा है। तो यहाँ तक की बात समझ में आ गई। अब अगर मैं आपको एंट्री पढ़ना सिखाऊं तो डेबिट साइड में तो यहाँ पर कोई भी एंट्री नहीं है, यहाँ पर सिर्फ क्रेडिट साइड में एंट्री है। तो क्रेडिट साइड की एंट्री को ही पढ़ लेते हैं। क्रेडिट साइड की एंट्री को जब भी हम पढ़ते हैं तो पहले क्रेडिट साइड में जो अकाउंट लिखा हुआ है उसको पढ़ा जाता है। यहाँ पर लिखा है कैश अकाउंट, तो हम पढ़ेंगे cash account debit to capital account अस्सी हजार, bank account debit to capital account दो लाख। अगर आप एंट्री देखना चाहते हो तो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। यहाँ पर आप देखो एंट्री वही थी, cash account debit to capital account, bank account debit to capital account. तो समझ में आ गया। तो ये आपको कैश अकाउंट और कैपिटल अकाउंट क्लियर हो गया। अब चलते हैं अगले अकाउंट के ऊपर, जो कि हमारा बैंक अकाउंट है। अब बैंक अकाउंट को देखो, बैंक अकाउंट हमारा असेट अकाउंट होता है। असेट बढ़ेगा तो डेबिट, कम होगा तो क्रेडिट। तो बैंक अकाउंट के डेबिट में लिखा हुआ है दो लाख रुपए, इसका मतलब बिजनेस के बैंक अकाउंट में दो लाख रुपए आए होंगे। तो बिल्कुल सही बात है, बिजनेस के अंदर एक कैपिटल आई थी दो लाख की, जो कि बैंक के थ्रू आई थी, यानी चेक से आई थी। तो डेबिट का मतलब है बिजनेस के बैंक अकाउंट में दो लाख रुपए आ गए, जबकि क्रेडिट साइड का मतलब है कि बिजनेस का बैंक अकाउंट कम हो गया। बैंक कम होता है तो हम क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ पर दस हजार की सैलरी हमने पे करी थी बैंक अकाउंट से, तो दस हजार रुपये हमारे बैंक से कम हुए होंगे। तो दो लाख रुपए हमारे बैंक अकाउंट में थे, जिसमें से दस हजार रुपये हमारे कम हो गए। तो अब मैं अगर आपसे पूछूं कि हमारे बैंक अकाउंट में साल के एंड में कितना पैसा बचा होगा, तो आप बता सकते हो? साल के एंड में हमारे बैंक अकाउंट में एक लाख नब्बे हजार रुपये बचा होगा। यही हमारा बाय बैलेंस सीडी बनता है। अब आपको समझ में आ रहा है इसका लॉजिक। हमने क्या करा, अपने डेबिट साइड का टोटल करा जो कि आया दो लाख रुपए, जबकि अगर हम अपने क्रेडिट साइड का टोटल करें तो वो आ रहा है दस हजार रुपए। तो क्रेडिट साइड में दस हजार आ रहा है, डेबिट साइड में दो लाख आ रहा है। तो अब हमें इसे बैलेंस करना है, तो यहाँ पर हम क्रेडिट साइड में भी दो लाख रख देंगे और कितना कम हो रहा है, एक लाख नब्बे हजार। तो एक लाख नब्बे हजार रुपए आ गया, जिसको हम बाय बैलेंस सीडी का नाम देते हैं। ये हमारा बैंक का बैलेंस है। तो ईयर के एंड पे हमारा कितना बैंक बैलेंस बचा हुआ है, एक लाख नब्बे हजार रुपए। अब ये कौन सा बैलेंस है, डेबिट या क्रेडिट? तो कौन सा अमाउंट ज्यादा था, डेबिट या क्रेडिट? तो सीधी बात है डेबिट साइड का अमाउंट ज्यादा था, तो ये बनेगा हमारा डेबिट बैलेंस। तो यहाँ तक की बात क्लियर हो गई। अब जरा अकाउंट की एंट्री पढ़ना शुरू करें। डेबिट साइड की एंट्री कैसे पढ़ोगे? पहले अकाउंट का नाम पढ़ोगे, bank account debit to capital account, कितना है, दो लाख रुपए। तो एंट्री जाके चेक करें, bank account debit to capital account दो लाख रुपए, तो वही एंट्री है।
अब क्रेडिट साइड को देखो, क्रेडिट में लिखा हुआ है सैलरी अकाउंट, तो पहले क्रेडिट साइड के अकाउंट को पढ़ेंगे, salary account debit to bank account, इस तरीके से पढ़ा जाएगा। कितना है दस हजार। तो चलते हैं देखते हैं, salary account debit to bank account कितना है दस हजार, तो मैच हो गया। तो अगला अकाउंट है हमारा परचेजेज अकाउंट। तो देखो परचेजेज अकाउंट को लेके बहुत सारे कंफ्यूजन होते हैं। परचेजेज अकाउंट का मतलब क्या होता है कि हमने गुड्स परचेज करें। अब ये गुड्स हमारा असेट होता है, कई लोग बोलते हैं कि गुड्स परचेज करना हमारा एक्सपेंस होता है। तो अब कंफ्यूजन यहाँ पर आता है कि ये जो परचेजेज अकाउंट है ये अकाउंट हमारा एक्सपेंस अकाउंट है या फिर असेट अकाउंट है। तो ये एक कंफ्यूजन वाली बात हो जाती है। तो इस अकाउंट को समझने से पहले एक बार पहले इसी कंफ्यूजन को दूर कर लेते हैं। तो यहाँ पर इस एग्जाम्पल से समझेंगे कि ये परचेज अकाउंट कौन सा अकाउंट होता है। तो ये हमारा एग्जाम्पल है जिसके अंदर हमने गुड्स परचेज करे सिक्सटी थाउजेंड के, सिक्सटी थाउजेंड के गुड्स परचेज करे गए। क्लोजिंग स्टॉक बचा हुआ है बीस हजार का। क्लोजिंग स्टॉक का मतलब होता है कि ईयर का एंड हो गया, इकतीस मार्च हो गया और इकतीस मार्च को आपके पास बीस हजार के गुड्स अनसोल्ड है, यानी ये गुड्स इस साल नहीं बिक पाए। तो इसका मतलब है कि ये गुड्स अगले साल बिकेंगे, तो इस साल के लिए तो ये क्लोजिंग स्टॉक कहलाएंगे। तो यहाँ पर हमारे पास ये दो जानकारी दे रखी है। हमने जो है गुड्स को परचेस करा है, कितने गुड्स परचेस करें, सिक्सटी थाउजेंड के गुड्स परचेस करें। तो गुड्स परचेस करते टाइम पर हमने जनरल एंट्री के अंदर परचेसेस अकाउंट खोला होगा। अगर हमने कैश में गुड्स परचेस करे होंगे तो हमारी एंट्री होगी purchases account debit to cash account. और अगर हमने उधार में गुड्स खरीदे होंगे, क्रेडिट में गुड्स खरीदे होंगे, तो हमारी एंट्री हुई होगी purchases account debit to creditor account. अब क्रेडिटर अकाउंट की जगह पर सप्लायर का नाम भी हो सकता है, राम, श्याम, मोहन, कुछ भी हो सकता है। तो ये हमारे पास परचेस ऑफ गुड्स की एंट्री बनती है। तो आप चाहे कैश में परचेस करो चाहे क्रेडिट में परचेस करो, आपका परचेसेस अकाउंट तो ओपन होगा ही होगा। तो यहाँ पर हमने साठ हजार के गुड्स परचेस करे तो हमारा परचेसेस अकाउंट ओपन हो गया। अब इस साठ हजार में से साल के एंड में हमारे पास बीस हजार के गुड्स बच गए, जो कि हमारा क्लोजिंग स्टॉक कहलाएगा। क्लोजिंग स्टॉक को हम असेट बोलते हैं और ये क्लोजिंग स्टॉक हमारा बैलेंस शीट के असेट साइड में जाता है, ये बात हम सबको पता है। तो अब साठ हजार में से बीस हजार की बात तो हो गई, तो अब बच गया बैलेंस चालीस हजार। तो साठ हजार में से बीस हजार के गुड्स नहीं बिक पाए, इसका मतलब साफ है कि चालीस हजार के गुड्स बिक गए होंगे। तो चालीस हजार के गुड्स हमारे सेल हो गए। तो जो गुड्स हमारे सेल हो गए उन गुड्स को हम बोलते हैं C O G S, cost of goods sold. Cost of goods sold का क्या मतलब है, तो इसके नाम से ही समझ में आ रहा है, जो गुड्स आप सोल्ड कर चुके हो उन गुड्स की कॉस्ट की बात करी जा रही है कि सोल्ड करे गए गुड्स की कॉस्ट कितनी थी। एक तरीके से आप बोल सकते हो कि सी ओ जी एस हमारा कॉस्ट प्राइस होता है। यहाँ पर हमने चालीस हजार के गुड्स सेल कर दिए, कितने में बेचे होंगे, हो सकता है पचास हजार में बेचे हो। तो चालीस हजार के कॉस्ट प्राइस के गुड्स को हमने पचास हजार में बेच दिया, तो पचास हजार तो हमारा सेल प्राइस हो गया और चालीस हजार हमारा कॉस्ट प्राइस हो गया, जिसको हम सी ओ जी एस कहेंगे। और ये जो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड होता है ये हमारा trading profit and loss account के डेबिट साइड में जाता है, यानी ये कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हमारा एक्सपेंस होता है। चालीस हजार का कॉस्ट प्राइस आपका एक्सपेंस होगा और पचास हजार में आपने गुड्स को बेचा तो पचास हजार आपका सेल प्राइस है। तो पचास हजार के सेल प्राइस में से आप चालीस हजार को माइनस करोगे, यानी अपने एक्सपेंस को माइनस करोगे, तो जो बैलेंस आएगा दस हजार, वो बैलेंस आपका प्रॉफिट होगा।
तो आप प्रॉफिट कैसे निकालते हो? सेल प्राइस में से अपने एक्सपेंस को लेस करते हो, यानी अपनी कॉस्ट प्राइस को लेस करते हो। तो यहाँ पर यही बात बोली जा रही है कि अगर आप अपने गुड्स को सेल करते हो तो उस केस में ये सीओजीएस जो कि आपका कॉस्ट प्राइस है, ये आपका एक्सपेंस कहलाएगा, जो कि आपके trading profit and loss account के डेबिट साइड में जाता है। तो यहाँ तक की बात समझ में आ रही है? तो अब देखो यहाँ पर क्या क्या हुआ। यहाँ पर जो हमने साठ हजार के गुड्स परचेज करे थे, जो साठ हजार के गुड्स को हमने परचेज अकाउंट में डाला था, ये साठ हजार के गुड्स जो है परचेज अकाउंट से निकलकर कहाँ कहाँ जा सकते हैं। सबसे पहले इस साठ हजार में से बीस हजार के गुड्स हमारे एसेट बन गए और चालीस हजार के गुड्स हमारा एक्सपेंस बन गया। तो यहाँ पर तो दोनों चीजें आ गई। ये साठ हजार के गुड्स के अंदर कुछ एक्सपेंस भी है और कुछ असेट भी है। अब कितना हिस्सा असेट का है, कितना हिस्सा एक्सपेंस का है, वो तो इस बात पे डिपेंड करता है कि साल के एंड में आपका कितना क्लोजिंग स्टॉक बचेगा या फिर जो है पूरे साल में आप कितना गुड्स सेल कर पाओगे। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि परचेजेस अकाउंट के अंदर हमारा कुछ हिस्सा असेट का भी होता है और कुछ हिस्सा एक्सपेंस का भी होता है। तो आप इसको असेट अकाउंट बोलो या एक्सपेंस अकाउंट बोलो, आपकी मर्जी। अलग-अलग बुक्स में इसके अलग-अलग लॉजिक दे रखे होते हैं। किसी बुक में इसको असेट बता रखा होता है, किसी बुक में इसको एक्सपेंस अकाउंट बता रखा होता है। तो आप जो मर्जी मान लो, अकाउंटिंग में उसका फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि चाहे एक्सपेंस हो चाहे असेट हो, दोनों का रूल सेम होता है। असेट बढ़ेगा तो डेबिट होगा, एक्सपेंस बढ़ेगा तो भी डेबिट होगा, असेट कम होगा तो क्रेडिट होगा और एक्सपेंस भी कम होगा तो भी क्रेडिट होगा। तो दोनों का रूल सेम है, तो अकाउंटिंग में तो कोई फर्क आने वाला नहीं है। बाकी अगर मैं अपनी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो आपके लिए ज्यादा बढ़िया यही रहेगा कि आप जो है परचेजेस अकाउंट को अपना एक्सपेंस अकाउंट मान लो। जब मैंने आपको जनरल एंट्री करवाई थी तो वहां पर मैंने आपको बोला था कि परचेजेस अकाउंट को आप असेट अकाउंट मान सकते हो। तो अब मैंने ऐसा क्यों बोला था? क्योंकि उस टाइम पर आपको इतनी जानकारी नहीं थी कि परचेजेस अकाउंट के अंदर हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक और सीओजीएस होता है। मैंने आपको इतनी बातें नहीं बताई थी। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए वैसे वैसे हम नई नई बातें सीखते जा रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हम अपने परचेजेस अकाउंट को देखें तो ये परचेजेस अकाउंट को हम अपना एक्सपेंस अकाउंट मान लेते हैं। एक्सपेंस के अंदर क्या होता है? एक्सपेंस बढ़ता है तो डेबिट, कम होता है तो क्रेडिट। अब देखो एक्सपेंस अकाउंट को लेकर एक और बात समझनी जरूरी है कि एक्सपेंस अकाउंट के अंदर हम बैलेंस सीडी नहीं निकालते। अभी तक हमने जितने अकाउंट देखे हैं उन सब में हमने बैलेंस सीडी निकाला है, यानी क्लोजिंग बैलेंस निकाला है। यहाँ पर देखो बैंक अकाउंट, इसके अंदर हमने बैलेंस सीडी निकाला था। बैंक अकाउंट हमारा एक असेट अकाउंट था, तो असेट अकाउंट के अंदर बैलेंस सीडी निकाला जाता है। बैलेंस सीडी निकालने का मतलब होता है कि असेट अकाउंट के अंदर बैलेंसिंग करी जाती है। उसी तरीके से यहाँ पर हमने कैश अकाउंट देखा था, कैश अकाउंट भी हमारा असेट अकाउंट होता है, तो यहाँ पर भी हमने बैलेंस सीडी निकाला था, यहाँ पर भी हमने अकाउंट की बैलेंसिंग करी थी। फिर यहाँ पर हमारा एक कैपिटल अकाउंट था, इसके अंदर भी हमने बैलेंस सीडी निकाला था, यहाँ पर भी हमने बैलेंसिंग करी थी। तो अभी तक हमने असेट अकाउंट देखा जिसके अंदर हमने बैलेंस सीडी निकाला, यानी हमने बैलेंसिंग करी। उसके बाद हमने कैपिटल अकाउंट देखा, कैपिटल अकाउंट के अंदर भी हमने बैलेंसिंग करी थी, यानी बैलेंस सीडी निकाला था। लेकिन अब हम देख रहे हैं परचेजेस अकाउंट, जो कि हमारा एक एक्सपेंस अकाउंट है। और मैं आपको बता दूं एक्सपेंस अकाउंट के अंदर बैलेंसिंग नहीं करी जाती, यानी यहाँ पर कोई भी बैलेंस सीडी नहीं निकाला जाता। यहाँ पर आप देखो ये हमारा बैलेंसिंग ऑफ अकाउंट्स है। इसके अंदर क्या बोला गया है कि असेट, लाइबिलिटी और कैपिटल, इन तीनों के अंदर हम अकाउंट्स की बैलेंसिंग करते हैं। लेकिन जो हमारे रिवेन्यू और एक्सपेंस के अकाउंट होते हैं इनके अंदर हम बैलेंसिंग नहीं करते। रिवेन्यू और एक्सपेंस अकाउंट का जो क्लोजिंग बैलेंस आता है उस क्लोजिंग बैलेंस को
हम डेबिट या क्रेडिट बैलेंस का नाम नहीं देते, बल्कि उस क्लोजिंग बैलेंस को हम डायरेक्टली अपने trading profit and loss account के अंदर ट्रांसफर कर देते हैं। ध्यान से समझो, असेट, लाइबिलिटी और कैपिटल, ये तीनों हमारे बैलेंस शीट के अकाउंट है। असेट भी बैलेंस शीट में जाता है, लाइबिलिटी भी बैलेंस शीट में जाता है, कैपिटल भी बैलेंस शीट में जाता है। तो ये तीनों बैलेंस शीट के अकाउंट है। तो इन तीनों अकाउंट की बैलेंसिंग करी जाती है। किसी का डेबिट बैलेंस आता है, किसी का क्रेडिट बैलेंस आता है, लेकिन बैलेंसिंग तीनों की होती है। लेकिन अगर मैं बात करूं रिवेन्यू और एक्सपेंस अकाउंट की, तो रिवेन्यू हो चाहे एक्सपेंस हो, दोनों की दोनों हमारा trading profit and loss account के अंदर आता है। तो रिवेन्यू और एक्सपेंस अकाउंट की कभी भी बैलेंसिंग नहीं करते, यानी इसका बैलेंस सीडी नहीं निकालते। इन अकाउंट्स का जो क्लोजिंग बैलेंस आता है उस क्लोजिंग बैलेंस को हम directly trading profit and loss account में ट्रांसफर कर देते हैं। बाकी अभी बैलेंसिंग ऑफ अकाउंट्स के बारे में थोड़ी देर में डिटेल में बात करेंगे कि ये डेबिट बैलेंस क्रेडिट बैलेंस का क्या चक्कर है। पहले एक बार अपने सारे अकाउंट्स को कंप्लीट कर लेते हैं। परचेजेस अकाउंट पे वापस चलते हैं। तो ये हमारा परचेजेस अकाउंट था जो कि हमारा एक्सपेंस अकाउंट है। आप देख सकते हो यहाँ पर जो है हमारा क्लोजिंग बैलेंस आया एक लाख रुपए, लेकिन इस क्लोजिंग बैलेंस को हमने बैलेंस सीडी का नाम नहीं दिया, बल्कि डायरेक्टली अपने trading profit and loss account में ट्रांसफर कर दिया। क्लोजिंग बैलेंस आप सेम तरीके से निकालोगे, जैसे निकालते आ रहे हैं अभी तक हम क्लोजिंग बैलेंस वैसे ही निकालोगे। जैसे हमने ये एक लाख नब्बे हजार रुपए निकाला था वैसे ही आप एक लाख रुपए भी निकालोगे, लेकिन इस एक लाख रुपए को हम बाय बैलेंस सीडी ना लिखते हुए इस बैलेंस को हम डायरेक्टली अपने trading profit and loss account में ट्रांसफर कर देंगे। तो समझ में आ रही है बात? तो बैलेंसिंग वाला पॉइंट क्लियर हो गया। तो आप देखते हैं अपने परचेस अकाउंट को। तो परचेस अकाउंट हमारा एक्सपेंस अकाउंट होता है, एक्सपेंस बढ़ता है तो डेबिट, कम होता है तो क्रेडिट। हमने जो है परचेसेस अकाउंट के डेबिट साइड में लिखा हुआ है वन लाख रुपीज। परचेसेस अकाउंट के डेबिट साइड में लिखने का मतलब है कि आपका एक्सपेंस इंक्रीज हुआ होगा। तो यहाँ पर हमने जो है सुमित से उधार में कुछ परचेस करे थे, जिसकी वजह से हमारा परचेस अकाउंट इंक्रीज हुआ था, हमारा एक्सपेंस इंक्रीज हुआ था। अब अगर मैं क्रेडिट की बात करूं तो क्रेडिट में तो कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं है, तो यहाँ पर डेबिट का टोटल करोगे तो एक लाख आ जाएगा, जबकि क्रेडिट का टोटल है जीरो। तो डेबिट और क्रेडिट को इक्वल करना है तो यहाँ पर क्रेडिट साइड में भी एक लाख रुपए लिख दोगे तो डेबिट और क्रेडिट में दोनों साइड बराबर हो गया, लेकिन क्रेडिट साइड का टोटल तो अभी भी जीरो है, तो कितना कम पड़ रहा है, पूरा का पूरा एक लाख रुपए कम पड़ रहा है। तो ये एक लाख रुपए यहाँ पर आप लिख लोगे, तब जाके जो है आपका क्रेडिट साइड का टोटल भी एक लाख रुपए होगा। अब ये जो एक लाख रुपए आपने डिफरेंस लिखा है, इस एक लाख रुपए को आप डेबिट या क्रेडिट बैलेंस तो नहीं बोल सकते, क्योंकि परचेजेस अकाउंट आपका एक्सपेंस अकाउंट होता है। तो अब आप क्या करोगे, आप जो है इस एक लाख रुपए को अपने trading profit and loss account में ट्रांसफर कर दोगे, तो ये एक लाख रुपए की परचेज आपकी trading profit and loss account के डेबिट साइड में चली जाएगी। अब देखो कई बुक्स के अंदर ऐसा भी कर रखा होता है कि परचेजेस अकाउंट का बैलेंस निकाल रखा होता है, यहाँ पर परचेजेस अकाउंट में भी बाय बैलेंस सीडी लिखा होता है, तो वो भी गलत नहीं है। कई बार जो है हम ऐसा भी करते हैं कि चाहे एक्सपेंस अकाउंट हो, चाहे रेवेन्यू अकाउंट हो, चाहे असेट अकाउंट हो, चाहे लाइबिलिटी हो, चाहे कैपिटल हो, सभी अकाउंट्स का बैलेंस निकाल देते हैं। फिर उसके बाद जो है उस बैलेंस को हम अपने ट्रायल बैलेंस के अंदर ट्रांसफर कर देते हैं, और फिर ट्रायल बैलेंस से
जो चीज trading profit and loss account में जानी होती है वो चीज trading profit and loss account में चले जाती है, और जो चीज डायरेक्टली बैलेंस शीट में जानी होती है वो चीज जो है हमारी बैलेंस शीट में चले जाती है। तो कई बार ऐसा भी करा जाता है, तो कई बुक्स में आपको ऐसा भी देखने को मिलेगा कि चाहे सैलरी अकाउंट हो, चाहे रेंट अकाउंट हो, कोई भी अकाउंट हो, सभी अकाउंट का बैलेंस निकाला जा रहा है। मैंने आपको अकाउंटिंग के स्टार्टिंग में बताया था कि अकाउंटिंग एक प्रेजेंटेशन का खेल है। यहाँ पर जो है हम रूल्स को फॉलो करते हुए अलग-अलग तरीके से प्रेजेंटेशन कर सकते हैं। तो ये जो सभी अकाउंट का बैलेंस निकालने वाली बात है कि हम जो है असेट अकाउंट का भी बैलेंस निकाल दे रहे हैं, हम जो है एक्सपेंस अकाउंट का भी बैलेंस निकाल दे रहे हैं, तो ये सारी बातें जो है मैं आपको अपने अगले एग्जाम्पल के अंदर बताऊंगा। रूल तो यही कहता है कि आप बैलेंस नहीं निकालोगे, लेकिन अगर आप बैलेंस निकाल भी देते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बाद में हम जो है उसको ट्रायल बैलेंस में जाके सही कर देते हैं। तो अभी फिलहाल के लिए यहाँ तक की बात आपको समझ में आ गई, परचेज अकाउंट आपको क्लियर हो गया। अब अगर हम इसकी एंट्री पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, purchases account debit to Sumit account. Debit की एंट्री पढ़नी है तो पहले अकाउंट का नाम पढ़ेंगे, purchases account debit to Sumit account 1 lakh rupees. तो समझ में आ गया, यही एंट्री थी हमारी। तो आप चलते हैं अपने नेक्स्ट अकाउंट के ऊपर। तो अगला अकाउंट है हमारा सैलरी अकाउंट। अब सैलरी अकाउंट भी हमारा एक्सपेंस अकाउंट होता है, तो सेम वही बात होगी, एक्सपेंस बढ़ेगा तो डेबिट, कम होगा तो क्रेडिट। तो यहाँ पर डेबिट में लिखा है 10,000, इसका मतलब 10,000 का हमारा एक्सपेंस इंक्रीज हुआ है। तो हमने एक 10,000 की सैलरी पे करी थी, अपने बैंक अकाउंट से पेमेंट करी थी, तो हमारे पास पूरे साल में 10,000 की सैलरी का एक्सपेंस है। क्रेडिट साइड में तो कुछ भी नहीं लिखा, तो यहाँ पर आप इस अकाउंट को क्लोज करोगे, डेबिट साइड का टोटल आ गया 10,000, जबकि क्रेडिट साइड का टोटल 0 है। तो यहाँ पर क्रेडिट में भी आप 10,000 लिख दोगे, डिफरेंस कितने का है 10,000 का। तो डेबिट और क्रेडिट को इक्वल करने के लिए यहाँ पर 10,000 लिख दिया, लेकिन ये 10,000 हमारा कोई डेबिट या क्रेडिट बैलेंस नहीं है। सैलरी अकाउंट हमारा एक्सपेंस अकाउंट है और एक्सपेंस अकाउंट का difference directly trading and profit and loss account में चले जाता है। तो ये 10,000 रुपए trading and profit and loss account में चले जाएंगे। तो समझ में आ रही है बात, यहाँ तक की बात क्लियर हुई। अब अगर मैं इसकी एंट्री की बात करूं कैसे पढ़ोगे, डेबिट साइड को पढ़ना है, salary account debit to bank account 10,000, तो यही एंट्री थी, चेक करने की जरूरत तो नहीं है। तो समझ में आ गया। अब चलते हैं सुमित अकाउंट के ऊपर। तो सुमित से हमने क्या करा था, सुमित से हमने गुड्स परचेस करे थे उधार में, जिसकी एंट्री हमने क्या करी थी, purchase account debit to Sumit account. दिखा दूं मैं आपको, यहाँ पर हमने एंट्री करी थी purchase account debit to Sumit account 1 lakh. हमने सुमित से उधार में गुड्स परचेस करे। तो अगर हमने सुमित से उधार में गुड्स परचेस करे तो इसका मतलब है सुमित हमारा बिजनेस का क्रेडिटर है, सुमित हमारे बिजनेस का क्रेडिटर हो गया ना, जिसको हमने पैसा पे करना है, और क्रेडिटर का मतलब होता है लाइबिलिटी, तो सुमित हमारे लाइबिलिटी है, हम ऐसा भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर सुमित का अकाउंट हमारा क्रेडिटर का अकाउंट है, यानी हमारे लाइबिलिटी का अकाउंट है। और हमें अच्छे से पता है जब भी हमारी लाइबिलिटी इंक्रीज होती है तो वो हमारी क्रेडिट होती है, और जब भी हमारी लाइबिलिटी डिक्रीज होती है तो वो हमारी डेबिट होती है। तो यहाँ पर क्रेडिट साइड में 1 लाख रुपए लिखा है, तो इसका मतलब है हमारी लाइबिलिटी इंक्रीज हुई होगी। तो हमने सुमित से उधार में गुड्स परचेस करे थे जिससे हमारी लाइबिलिटी इंक्रीज हो गई, कितने से, 1 लाख से। अब डेबिट साइड में तो कुछ नहीं लिखा, तो इस अकाउंट को आप यहाँ पर क्लोज कर लोगे। क्रेडिट साइड का टोटल है 1 लाख, जबकि डेबिट साइड का टोटल है 0। तो आपको क्या करना है, इसको डेबिट साइड में लिख लेना है 1 लाख। तो ये अब आपका इक्वल हो गया, कितने का डिफरेंस आ रहा है, 1 लाख का। तो यहाँ पर 1 लाख लिखोगे तो 1 लाख यहाँ पर डेबिट में लिख दिया। तो क्या इस 1 लाख को मैं अपना बैलेंस सीडी बोल सकता हूँ? तो बिल्कुल बोल सकता हूँ। मैंने आपको अभी बताया सुमित अकाउंट हमारा क्रेडिटर अकाउंट है, यानी हमारा लाइबिलिटी अकाउंट है, और लाइबिलिटी अकाउंट के अंदर बैलेंसिंग करी जाती है, असेट लाइबिलिटी कैपिटल अकाउंट के अंदर बैलेंसिंग होती है। तो इसके डिफरेंस को हम बोलेंगे टू बैलेंस सीडी।
एक लाख रुपए, और ये बैलेंस हमारा क्रेडिट बैलेंस है। किस साइड का अमाउंट ज्यादा है? क्रेडिट साइड का अमाउंट ज्यादा था, तो क्रेडिट साइड का अमाउंट ज्यादा है, इसका मतलब ये हमारा क्रेडिट बैलेंस कहलाएगा। तो यहाँ पर ये हमारा बैलेंस शीट ही आ गया। तो अब आप इस एक लाख को अपने बैलेंस शीट के अंदर लिख दोगे लाइबिलिटी साइड में कि आपकी एक लाख की लाइबिलिटी है। अब अगर मैं इसकी एंट्री देखूं तो इसकी एंट्री को कैसे पढ़ोगे? पहले क्रेडिट साइड के अकाउंट को पढ़ेंगे, purchases account debit to Sumit account एक लाख रुपए। तो समझ में आ गया? तो एंट्री पढ़ते कैसे ये भी क्लियर हो गया। तो आप चलते हैं नेक्स्ट अकाउंट के ऊपर। नेक्स्ट है हमारा रेंट अकाउंट। ये भी हमारा एक्सपेंस अकाउंट है, रेंट हमारा एक्सपेंस होता है, तो एक्सपेंस अकाउंट बढ़ता है तो डेबिट और कम होता है तो क्रेडिट। एक्सपेंस अकाउंट के अंदर जो डिफरेंस आएगा उसको directly trading profit and loss account के अंदर डाल दिया जाएगा। तो यहाँ पर रेंट अकाउंट के डेबिट साइड में लिखा हुआ है बीस हजार, तो इसका मतलब है कि हमारा एक्सपेंस बीस हजार से इंक्रीज हुआ है। तो बिल्कुल यहाँ पर हमने रेंट पे करा था कैश में बीस हजार का, तो एक्सपेंस इंक्रीज हुआ तो हमने डेबिट साइड में लिख दिया। अब क्रेडिट साइड में कुछ नहीं लिखा तो आप इसको टोटल कर दोगे। डेबिट साइड का टोटल आ रहा है बीस हजार, जबकि क्रेडिट साइड का टोटल आ रहा है जीरो। तो आप जो डिफरेंस है उसको यहाँ पर लिख दोगे, ये आपका डिफरेंस आ गया। अब ये जो डिफरेंस है ये जाएगा आपका trading and profit and loss account में, क्योंकि ये आपका एक्सपेंस अकाउंट है और एक्सपेंस अकाउंट का कोई क्लोजिंग बैलेंस नहीं आता। क्लोजिंग बैलेंस का मतलब समझ रहे हो ना, साल के एंड में जो बैलेंस बचता है उसको क्लोजिंग बैलेंस बोलते हैं, और साल के स्टार्टिंग में जो बैलेंस होता है उसको ओपनिंग बैलेंस बोलते हैं। तो समझ में आ रही है बात? तो ये हमारा रेंट अकाउंट हो गया। अगर आप इसको पढ़ोगे तो कैसे पढ़ोगे? डेबिट साइड को पढ़ना है तो rent account debit to cash account बीस हजार, यही आपकी एंट्री थी। तो क्लियर हो गया। अब लास्ट बच गया हमारा फर्नीचर अकाउंट। फर्नीचर अकाउंट हमारा एक असेट अकाउंट है, असेट बढ़ेगा तो डेबिट, कम होगा तो क्रेडिट, और असेट अकाउंट के अंदर बैलेंसिंग भी करी जाती है। तो यहाँ पर डेबिट में लिखा हुआ है तीस हजार, इसका मतलब है कि तीस हजार से हमारा असेट इंक्रीज हुआ है। तो हमने जो है एक फर्नीचर परचेज करा था तीस हजार का, कैश में परचेज करा था, तो हमारा फर्नीचर इंक्रीज हो गया, यानी हमारा असेट इंक्रीज हो गया, तो हमने डेबिट साइड में लिख दिया। अब यहाँ पर क्रेडिट साइड में कुछ नहीं लिखा तो इसका टोटल कर लेंगे। डेबिट साइड का टोटल आ रहा है तीस हजार, जबकि क्रेडिट साइड का टोटल आ रहा है जीरो, तो उसको इक्वल करना है तो क्रेडिट में भी तीस हजार लिख देंगे। उसके बाद डिफरेंस आ रहा है तीस हजार का, जो कि यहाँ पे लिख दिया जाएगा। अब ये हमारा असेट अकाउंट है तो इसका बैलेंसिंग भी होगी, तो यहाँ पर बाय बैलेंस सीडी आएगा। तो अब मैं पूछता हूँ कौन सा बैलेंस है, डेबिट बैलेंस क्रेडिट बैलेंस। तो डेबिट साइड का टोटल ज्यादा था तो इसीलिए यहाँ पर हम इसको डेबिट बैलेंस बोलेंगे। तो ये क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है कि हमारे पास साल के एंड में तीस हजार का फर्नीचर पड़ा हुआ है, तो ये फर्नीचर का क्लोजिंग बैलेंस जाएगा हमारे बैलेंस शीट के अंदर। बैलेंस शीट के असेट साइड में हम तीस हजार का फर्नीचर लिखेंगे। तो समझ में आ रही है बात? अब अगर मैं इसकी एंट्री पढ़ूं तो डेबिट साइड की एंट्री है, कैसे पढ़ोगे, furniture account debit to cash account तीस हजार। तो समझ में आ गया। तो अभी तक हमने जनरल एंट्री से Ledger Account कैसे बनाते हैं ये समझ लिया, और Ledger Account से जनरल एंट्री कैसे बनाते हैं ये भी समझ लिया। Ledger Account को पढ़ते चलो, जनरल एंट्री लिखते चलो, बात खत्म। तो ये भी आपको समझ में आ गया। तो इस एग्जाम्पल के अंदर अब हमारी सिर्फ एक बात रह गई जो कि है डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस का लॉजिक। कई जगह डेबिट बैलेंस आ रहा है, कई जगह क्रेडिट बैलेंस आ रहा है, तो कहां पर डेबिट बैलेंस आता है और कहां पर क्रेडिट बैलेंस आता है, ये बात भी हमें एग्जैक्टली बता रखी है कि कौन से अकाउंट में डेबिट बैलेंस आता है और कौन से अकाउंट में क्रेडिट बैलेंस आता है। तो यहाँ पर देखो, ये है हमारा बैलेंसिंग ऑफ अकाउंट्स। हम जो है अकाउंट की बैलेंसिंग करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर इस नोट को देखो, जो बात मैंने आपको बताई थी वही बात यहाँ पर लिखी है कि अगर आपकी क्रेडिट साइड ज्यादा है तो इसका मतलब साफ है कि आपका क्रेडिट बैलेंस आएगा। जो साइड ज्यादा होती है उसी साइड का बैलेंस कहलाता है। उसी तरीके से अगर आपकी डेबिट साइड ज्यादा है तो आपका जो बैलेंस आएगा वो बैलेंस आपका डेबिट बैलेंस कहलाएगा।
Debit side is greater than credit side, तो हमारा बैलेंस कहलाता है डेबिट बैलेंस। तो समझ में आ गई बात, तो ये क्लियर हो गया। अब बात करते हैं कि आखिर डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस आता क्यों है और किस अकाउंट में डेबिट बैलेंस आता है और किस अकाउंट में क्रेडिट बैलेंस आता है। तो सबसे पहली बात तो कि हम जो है अपने असेट, लायबिलिटी और कैपिटल अकाउंट को बैलेंस करते हैं। तो बैलेंसिंग सिर्फ इन्हीं तीन अकाउंट के अंदर होती है, असेट, लायबिलिटी और कैपिटल। अब सवाल ये आता है कि सिर्फ इन्हीं तीन अकाउंट में बैलेंसिंग क्यों होती है, रेवेन्यू और एक्सपेंस अकाउंट में बैलेंसिंग क्यों नहीं होती? तो सिंपल से लॉजिक है, ये जो तीनों अकाउंट हैं असेट, लायबिलिटी और कैपिटल, ये तीनों अकाउंट हमारे बैलेंस शीट के अकाउंट है। ये तीनों अकाउंट का बैलेंस हमारे बैलेंस शीट के अंदर जाता है, जबकि रेवेन्यू और एक्सपेंस का बैलेंस हमारा trading profit and loss account के अंदर जाता है। Trading profit and loss account के डेबिट साइड में हम अपना एक्सपेंस लिखते हैं और क्रेडिट साइड में हम अपना रेवेन्यू लिखते हैं। तो trading profit and loss account से हमारा प्रॉफिट और लॉस निकलता है, जबकि बैलेंस शीट से हमारे फाइनेंशियल पोजीशन पता चलती है, यानी अभी हमारे पास कितनी असेट है, अभी हमारे सर पे कितनी लाइबिलिटी है, अभी हमारे बिजनेस के अंदर कितनी कैपिटल है। अगर आपके पास असेट के अंदर पचास हजार रुपए लिखे हैं तो इसका मतलब है कि पचास हजार रुपए के असेट का बैलेंस आप नेक्स्ट ईयर में कैरी फॉरवर्ड करने वाले हो, यानी ये जो पचास हजार का असेट है इस असेट को आप अपने अगले साल की बैलेंस शीट के अंदर भी लिखोगे। जबकि रेवेन्यू और एक्सपेंस को हम इसी साल में खत्म कर देते हैं। जो रेवेन्यू जिस साल का होता है वो रेवेन्यू उसी साल के अंदर हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर चले जाता है, और जो एक्सपेंस जिस साल का होता है वो एक्सपेंस भी हमारा उसी साल के अंदर हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में चले जाता है। तो रिवेन्यू और एक्सपेंस को कभी भी हम नेक्स्ट ईयर में कैरी फॉरवर्ड नहीं करते। जो एक्सपेंस और रिवेन्यू जिस साल का है वो एक्सपेंस और रिवेन्यू हमारे उसी साल के trading profit and loss account में चले जाएगा और उससे हम अपना प्रॉफिट निकाल के उस प्रॉफिट को हम अपने बैलेंस शीट के अंदर कैपिटल अकाउंट के अंदर ऐड कर देते हैं। तो जब आपका एक्सपेंस और रिवेन्यू नेक्स्ट ईयर में कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा तो सीधी बात है इसका कोई बैलेंस शीट भी नहीं आएगा। तो इसीलिए कहा जाता है कि हम अपने रिवेन्यू और एक्सपेंस को कभी भी बैलेंसिंग नहीं करते, यानी इसका कभी बैलेंस शीट नहीं निकालते। जबकि जो हमारा एसेट, लायबिलिटी और कैपिटल होता है इसका बैलेंस शीट निकाला जाता है, क्योंकि इसका बैलेंस जो है नेक्स्ट ईयर के बैलेंस शीट के अंदर भी कैरी फॉरवर्ड होता है। तो समझ में आ रही है आपको बात? तो यहाँ पर ये तो समझ में आ गया कि किसकी बैलेंसिंग करी जाती है और किसकी बैलेंसिंग नहीं करी जाती। तो आप जरा देख लेते हैं कि आखिर असेट, लायबिलिटी और कैपिटल का कौन सा बैलेंस होता है। तो ध्यान से समझना, असेट का जो है वो हमारा हमेशा डेबिट बैलेंस होगा, जबकि जो लायबिलिटी और कैपिटल होंगी उसका हमेशा हमारे पास क्रेडिट बैलेंस होगा। अगर आप चाहो तो चेक कर सकते हो, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर हमारा एक कैश अकाउंट था जो कि हमारा असेट अकाउंट है, इसका हमारे पास डेबिट बैलेंस था। मैंने आपको बताया असेट का हमेशा डेबिट बैलेंस होता है। दूसरा है हमारा कैपिटल अकाउंट, कैपिटल अकाउंट का हमेशा क्रेडिट बैलेंस होता है, तो यहाँ पर कैपिटल अकाउंट का हमारा क्रेडिट बैलेंस था। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट भी हमारा असेट अकाउंट होता है, तो इसका भी डेबिट बैलेंस होता है, तो यहाँ पर ये डेबिट बैलेंस था। उसके बाद हमारा ये परचेजेस अकाउंट, ये तो हमारा एक्सपेंस अकाउंट होता है, तो इसकी तो कोई भी बैलेंसिंग नहीं होती।
उसके बाद बात करें नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा सैलरी अकाउंट, तो ये भी हमारा एक्सपेंस अकाउंट है, तो इसकी भी कोई बैलेंसिंग नहीं होगी। फिर है हमारा सुमित अकाउंट, जो कि हमारा क्रेडिटर का अकाउंट था, यानी हमारा लाइबिलिटी अकाउंट था। तो लाइबिलिटी अकाउंट का हमेशा क्रेडिट बैलेंस होता है, तो यहाँ पर इसका क्रेडिट बैलेंस आ रहा है। तो समझ में आ रहा है आपको? आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट है हमारा रेंट अकाउंट, तो ये भी एक्सपेंस अकाउंट है, इसका भी कोई बैलेंस नहीं होता। उसके बाद आता है हमारा फर्नीचर अकाउंट, ये हमारा असेट अकाउंट है, तो असेट अकाउंट का अभी बताया डेबिट बैलेंस होता है, तो यहाँ पर ये डेबिट बैलेंस आ रहा है। तो आपको ध्यान रखना है, मैं कोई रटवा नहीं रहा, अभी इसका लॉजिक भी बता रहा हूँ। पहले एक बार आप यहाँ पर देख लो कि असेट अकाउंट का हमारा डेबिट बैलेंस होता है और लाइबिलिटी और कैपिटल अकाउंट का हमारा क्रेडिट बैलेंस होता है। अब चलते हैं इसके लॉजिक के ऊपर कि ऐसा क्यों होता है। तो यहाँ पर देखो, ये इसका लॉजिक है। हमारे पास एक अकाउंटिंग इक्वेशन होती है, asset equal to liability plus capital. तो बस यही इसका लॉजिक है। ये हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन है, इसको आप याद रखना। उसके बाद हमारे पास एक रूल होता है, डेबिट और क्रेडिट का रूल, जो कि हमें मॉडर्न अप्रोच ने बताया कि जब भी हमारा असेट इंक्रीज होगा तो वो हमारा डेबिट होगा, और जब भी हमारा असेट डिक्रीज होगा तो वो हमारा क्रेडिट होगा। उसी तरीके से एक्सपेंस का भी सेम रूल होता है, जब भी आपका एक्सपेंस इंक्रीज होगा तो उसको आप डेबिट करोगे, और जब भी आपका एक्सपेंस डिक्रीज होगा तो उसको आप क्रेडिट करोगे। जबकि लाइबिलिटी, कैपिटल और रेवेन्यू का हमारा सेम रूल होता है कि जब भी हमारा लाइबिलिटी, कैपिटल, रेवेन्यू डिक्रीज होगा तो वो हमारा डेबिट होगा, और जब भी हमारा लाइबिलिटी, कैपिटल, रेवेन्यू इंक्रीज होगा तो वो हमारा क्रेडिट होगा। तो ये सारे रूल तो आपको मालूम है। तो यहाँ तक की बात आपको समझ में आ गई। तो अब दोबारा देखते हैं इस अकाउंटिंग इक्वेशन को। यहाँ पर हमें बोला गया asset equal to liability plus capital, यानी अगर हम मान के चलें, लेट सपोज एक एग्जांपल लें कि हमारे पास 2 लाख की असेट है और सामने हमारे पास 1.5 लाख की लाइबिलिटी है और 50,000 की कैपिटल है। तो यहाँ पर ये हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन मैच हो रही है, asset equal to liability plus capital. तो अब हमें अकाउंटिंग के अंदर ये बोला जाता है कि आपके बिजनेस के अंदर असेट तो प्रेजेंट होगी होगी ना, ऐसा तो नहीं हो सकता कि किसी बिजनेस के अंदर असेट ही ना हो, ये तो पॉसिबल नहीं है। असेट माइनस में हो ऐसा तो नहीं हो सकता। उसी तरीके से आपके बिजनेस के अंदर लाइबिलिटी भी प्रेजेंट होगी, लाइबिलिटी तो बिजनेस के अंदर होती होती है, तो लाइबिलिटी का आपका हमेशा पॉजिटिव बैलेंस होगा। उसी तरीके से आपके बिजनेस के अंदर कैपिटल भी प्रेजेंट होगी, बिना कैपिटल के बिजनेस कैसे स्टार्ट होगा, कैपिटल तो बिजनेस के अंदर होती होती है, तो यहाँ पर कैपिटल का भी पॉजिटिव बैलेंस होता है। तो ये जो हमारी अकाउंटिंग इक्वेशन होती है इसके अंदर जो है हमारा असेट का पॉजिटिव बैलेंस होगा तभी तो हमारे पास असेट होगी। उसी तरीके से हमारा लाइबिलिटी का भी पॉजिटिव बैलेंस होगा तभी हमारे पास लाइबिलिटी भी प्रेजेंट होगी। उसी तरीके से हमारे कैपिटल का भी पॉजिटिव बैलेंस होगा तभी तो हम कहेंगे कि हमारे पास कैपिटल है। तो ये तीनों के हमारे पॉजिटिव बैलेंस आ रहे हैं। पॉजिटिव बैलेंस का मतलब है कि ये तीनों चीजें हमारे बिजनेस के अंदर प्रेजेंट है। तो प्रेजेंट तो तब होंगी जब ये हमारे पास आएंगी, तो जैसी ही हमारे बिजनेस के अंदर आएंगी वैसे ही इनका बैलेंस इंक्रीज हो जाएगा। यानी अगर हमारे बिजनेस के अंदर असेट आती है तो उसका मतलब है कि हमारा असेट इंक्रीज हो जाएगा जिसको हम डेबिट कर देंगे। उसी तरीके से अगर हमारे बिजनेस के अंदर लाइबिलिटी आती है तो उसका मतलब है हमारी लाइबिलिटी इंक्रीज हो गई तो उसको हम क्रेडिट कर देंगे। उसी तरीके से हमारे बिजनेस के अंदर जब कैपिटल आएगी, कैपिटल आने का मतलब है कैपिटल इंक्रीज होना, कैपिटल इंक्रीज होगी तो उसको हम क्रेडिट कर देंगे। तो अगर आप चाहते हो कि बिजनेस के अंदर ये तीनों चीजें प्रेजेंट हो, हमारा asset equal to liability plus capital हो, तो आपको ये मान के चलना पड़ेगा कि हमारे असेट का बैलेंस हमेशा डेबिट रहेगा, यानी हमारा असेट हमेशा इंक्रीज रहेगा, और हमारे लाइबिलिटी का बैलेंस हमेशा क्रेडिट रहेगा, यानी हमारी लाइबिलिटी भी हमेशा पॉजिटिव में रहेगी, लाइबिलिटी भी हमारी इंक्रीज रहेगी, और हमारा जो कैपिटल है वो भी हमारा पॉजिटिव में रहेगा, यानी कैपिटल भी हमारा इंक्रीज रहेगा। तभी जाके जो है ये तीनों के तीनों चीजें हमारे बिजनेस के अंदर आएंगी।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि असेट का बैलेंस हमेशा डेबिट होता है, लायबिलिटी का बैलेंस हमेशा क्रेडिट होता है और कैपिटल का बैलेंस भी हमेशा क्रेडिट होता है। तो यही बात वहां पर भी बोली गई थी। तो ये लॉजिक कहाँ से निकल के आया है? Asset equal to liability plus capital, यानी अकाउंटिंग इक्वेशन से निकल के आया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो असेट का डेबिट बैलेंस होता है, लायबिलिटी का क्रेडिट बैलेंस होता है और कैपिटल का भी क्रेडिट बैलेंस होता है। अब देखो इसी लॉजिक से अगर मैं चलूं तो यहाँ पर मैं रिवेन्यू और एक्सपेंस का भी बैलेंस निकाल सकता हूँ। अगर यही वाला लॉजिक यहाँ पर भी लगाएं तो इसका बैलेंस भी आ सकता है। कैसे आएगा मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखो असेट इंक्रीज हो रहा था तो उसको हमने डेबिट बैलेंस बोल दिया, लायबिलिटी इंक्रीज हो रही थी तो उसको हमने क्रेडिट बैलेंस बोल दिया, कैपिटल इंक्रीज हो रही थी तो उसको भी हमने क्रेडिट बैलेंस बोल दिया। तो इसका मतलब साफ है जिस साइड इंक्रीज हो रहा है वही साइड का बैलेंस कहलाता है। तो इस लॉजिक से तो हम यही बोल सकते हैं कि एक्सपेंस का हमारा डेबिट बैलेंस होता है और रिवेन्यू का हमारा क्रेडिट बैलेंस होता है। तो आप बोल सकते हो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। कई बार जो है एक्सपेंस और रिवेन्यू अकाउंट के अंदर हमारा बैलेंस सीडी भी निकाल रखा होता है, तो वहां पर हमारा एक्सपेंस का डेबिट बैलेंस ही आता है और रिवेन्यू का क्रेडिट बैलेंस ही आता है। तो आप बोल जरूर सकते हो कि एक्सपेंस और रिवेन्यू का बैलेंस हो सकता है, लेकिन अकाउंटिंग कहता है कि रूल के हिसाब से रिवेन्यू और एक्सपेंस अकाउंट का बैलेंस नहीं निकालना चाहिए। बाकी मैं आपको नेक्स्ट एग्जांपल दिखाऊंगा जहां पर मैं आपको बैलेंस निकाल कर दिखाऊंगा। तो बैलेंस हम निकाल भी रहे हैं तो उसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी अगर आपके एग्जाम में थ्योरेटिकल क्वेश्चन आए तो उसके लिए मैंने आपको ही बता दिया कि रिवेन्यू और एक्सपेंस का बैलेंस नहीं निकाला जाता। तो समझ में आ गई बात? तो यहाँ तक की बात क्लियर हो गई। अब देखो दो चार छोटी छोटी बातें हम पीछे छोड़ के आए थे। यहाँ पर देखो Ledger Account की जब हम डेफिनेशन पढ़ रहे थे तो यहाँ पर लिखा था कि अकाउंट वाइज बैलेंस निकाला जाता है। तो अब समझ में आ गया कि हर एक अकाउंट का अलग अलग बैलेंस निकाला जाता है। तो अकाउंट वाइज बैलेंसिंग कैसे होती है, क्लियर हो गया। अब दूसरी बात यहाँ पर जनरल फोलियो की लिखी थी कि ये जेएफ का मतलब क्या होता है, तो ये भी समझा देता हूँ। यहाँ पर देखो आप, ये हमारी जनरल बुक है जिसके अंदर हम जनरल एंट्री पास करते हैं। तो यहाँ पर जनरल बुक के अंदर हमारी पहली एंट्री कैपिटल अकाउंट की है, दूसरी एंट्री भी कैपिटल अकाउंट की है, तीसरी एंट्री परचेज अकाउंट की है, चौथी एंट्री सैलरी अकाउंट की है, पांचवी एंट्री रेंट अकाउंट की है, छठी एंट्री फर्नीचर अकाउंट की है। तो यहाँ पर जनरल बुक के अंदर क्या होता है कि हम जो है सारी एंट्री को मिक्स कर देते हैं। हमने जो है सभी तरीके की एंट्रीज को जनरल बुक के अंदर एक साथ रिकॉर्ड कर दिया। लेकिन जब हम Ledger Account बनाते हैं तो Ledger Account के अंदर जो है हम हर एक टाइप के अकाउंट को अलग-अलग कैटेगरी में क्लासीफाई करते हैं। यहाँ पर हम कैश अकाउंट को अलग करते हैं, कैपिटल अकाउंट को अलग करते हैं, बैंक अकाउंट को अलग करते हैं, परचेज अकाउंट को अलग करते हैं, सैलरी अकाउंट को अलग करते हैं, क्रेडिटर अकाउंट को अलग करते हैं। इसीलिए जो है एक बात बोली जाती है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि Ledger Account के अंदर हम क्लासिफिकेशन करते हैं, क्लासीफाइंग करते हैं। Ledger Account का मतलब है कि आप जो है जनरल एंट्री से अलग-अलग अकाउंट को उठा के उसका कैटेगराइजेशन कर रहे हो, उसके नेचर वाइज क्लासीफाई कर रहे हो। तो जनरल बुक के अंदर हम सबकी इकट्ठे रिकॉर्डिंग कर देते हैं, जबकि लेजर बुक के अंदर हम सबको कैटेगरी वाइज क्लासीफाई कर देते हैं। तो समझ में आ रही है बात? तो अब यहाँ पर कई बार क्या होता है कि हम जब Ledger Posting करते हैं तो वहां पर हमसे गलत Ledger Posting हो जाती है। यहाँ पर हमें लगता है कि हमने किसी एंट्री को गलत पोस्ट कर दिया। लेट सपोज यहाँ पर अगर हमें लग रहा है कि हमने रेंट अकाउंट की एंट्री को गलत पोस्ट कर दिया, तो अब ये सही कैसे होगा? ये जो रेंट अकाउंट यहाँ पर क्रेडिट हुआ है ये तो हमने जनरल एंट्री से देख के किया था, हमें जो है जनरल बुक के अंदर रेंट अकाउंट वाली एंट्री को ढूंढना पड़ेगा। अब यहाँ पर तो हमारे पास सिर्फ पांच ही एंट्री थी, पांच ही ट्रांजैक्शन थी, लेकिन प्रैक्टिकली बिजनेस के अंदर तो ऐसा नहीं होता।
बिजनेस के अंदर तो एक साल में कितनी सारी ट्रांजैक्शन होती है, कितनी सारी जनरल एंट्री रिकॉर्ड होती है, तो वहां पर तो बहुत मोटी जनरल बुक बनती है और जिस जनरल बुक के अंदर एक साथ बहुत सारी एंट्रीज को रिकॉर्ड करा होता है, जनरल बुक के अंदर तो हम सारी एंट्रीज को एक साथ रिकॉर्ड कर देते हैं, कोई भी कैटेगराइजेशन नहीं करते। तो अगर आपको जनरल बुक के अंदर ये वाली रेंट अकाउंट की एंट्री ढूंढनी है तो आप कैसे ढूंढोगे, बहुत मुश्किल हो जाएगा। जनरल बुक इतनी मोटी है, उसके अंदर कौन से पेज नंबर में ये वाली एंट्री रिकॉर्ड कर रखी होगी पता नहीं, बहुत मुश्किल है ढूंढना। तो इसीलिए यहाँ पर जो है जर्नल फोलियो नाम का कॉलम बनाया जाता है। जर्नल बुक के जिस पेज नंबर में ये एंट्री रिकॉर्ड हो रखी होगी उस पेज नंबर को हम यहाँ पर लिख देंगे, ताकि फ्यूचर में कभी भी हमें इस रेंट अकाउंट की एंट्री को जर्नल बुक में देखना है तो हम जो है डायरेक्टली जर्नल बुक में इस पेज नंबर के अंदर जाएंगे। उसी तरीके से यहाँ पर ये फर्नीचर अकाउंट हमने रिकॉर्ड करा है, इसका पेज नंबर भी हम यहाँ पर इसके सामने लिख देते हैं कि जनरल बुक के अंदर ये फर्नीचर अकाउंट की जनरल एंट्री कौन से पेज नंबर में रिकॉर्ड हो रखी है। तो जनरल बुक का पेज नंबर यहाँ पर Ledger Account के सामने लिख दिया जाता है, जिसको हम जेएफ का नाम देते हैं। यहाँ पर हम इसी तरीके से सभी अकाउंट का जेएफ लिखते हैं। यहाँ पर आप देखो जर्नल फोलियो का मतलब बता रखा था, that is page where the journal entries are taken for posting. तो समझ में आ रही है आपको बात, जेएफ का मतलब क्लियर हो गया। अब इसी तरीके का कॉन्सेप्ट होता है हमारे पास एलएफ का, लेजर फोलियो का। लेजर फोलियो जो है हम अपने जनरल बुक के अंदर लिखते हैं। अगर हमें यह जानना है कि ये जो जनरल एंट्री है, इस जनरल एंट्री का लेजर लेजर बुक के कौन से पेज नंबर में बना हुआ है, तो यहाँ पर हम जो है लेजर फोलियो को देख लेते हैं। यहाँ पर जो है हम एंट्री के सामने लेजर बुक का पेज नंबर लिखते हैं। इस एंट्री का लेजर लेजर बुक के अंदर कौन से पेज नंबर में बना हुआ है वो पेज नंबर हम यहाँ पर लिख लेते हैं, ताकि फ्यूचर में अगर हमें कभी पता करना हो कि परचेज अकाउंट का लेजर लेजर बुक में कौन से पेज नंबर में बना हुआ है, अगर आपको ये जानना है तो आप जो है डायरेक्टली एलएफ को देख लोगे, यहाँ पर आपका पेज नंबर लिखा होगा। तो सेम वही हिसाब किताब है, वही लॉजिक है जो जेएफ का था। तो समझ में आ गई आपको बात, एलएफ और जेएफ का मतलब क्लियर हो गया। अभी मैंने आपको कुछ बातें नहीं बताई हैं तो अभी थोड़ा इंतजार करो, वो सारी बातें हम अपने सेकंड एग्जाम्पल के अंदर कवर करेंगे। यहाँ पर सेकंड एग्जाम्पल के अंदर हमें डेट भी दे रखी है, डेट वाइज ट्रांजैक्शन दे रखी है। अब हमें ज्यादा कुछ टाइम नहीं लगने वाला, क्योंकि जनरल एंट्री बनाना हमें आता है, उसकी Ledger Posting करना हमें आता है, बैलेंसिंग करना भी हमें आता है, तो सारी बातें हमें आती हैं। बस यहाँ पर हमें डेट वाइज ट्रांजैक्शंस को देखना है और मैंने आपको जो है एक क्लोजिंग बैलेंस और ओपनिंग बैलेंस कैसे लिखते हैं ये सिखाना है। तो देखते हैं अपने इस एग्जाम्पल को।